नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल पे। हम लोग बात करेंगे आज मध्यकालीन भारत के इतिहास के बारे में। इससे पहले हम लोगों ने प्राचीन भारत के इतिहास के बारे में बहुत सारी बातें किया है। आप देख रहे हैं जैसे कि हम लोगों ने बात किया था इंडस वैली सिविलाइजेशन से लेकर के, यानी कि आईवीसी से लेकर के हम लोगों ने कब तक बात किया, हर्ष तक बात कर लिया है, यानी कि हर्षवर्धन तक हम लोगों ने बात किया है। ठीक है, इंडस वैली सिविलाइजेशन के टाइम पीरियड जहाँ पे हमने 2500 बीसी के आसपास बताया था, यानी कि अगर हम सी चौदह पद्धति से बात करें तो हमने कहा था कि 2350 बीसी से लेकर के लगभग 1750 बीसी तक का टाइम पीरियड जो है ना वो इंडस वैली सिविलाइजेशन का ठहरता है, जबकि हर्ष की जो टाइम पीरियड है वो छह सौ सैंतालीस एडी तक ठहरता है। तो हम लोगों ने लगभग छह सौ सैंतालीस एडी तक की बात कर लिया है। और नॉर्मली जब इतिहासकार प्राचीन भारत को, मध्यकालीन भारत को और आधुनिक भारत को बांटते हैं तो कुछ ही इसी तरीके से बांटते हैं। ठीक है, हमारा जो आज का सेगमेंट है मध्यकालीन भारत के इतिहास में, इसमें मैक्सिमम पार्ट हमारा सल्तनत काल है और मुगल काल है, जैसा कि इतिहासकारों ने हमें अलग अलग किताबों में पढ़ाया है, खास करके एनसीईआरटी वगैरह की जो किताब जो है उसमें। हाँ, इसमें कुछ चोल और कुछ क्षेत्रीय राजाओं के बारे में बात है, तो क्षेत्रीय राजाओं के बारे में हम अलग से एक स्पेशल वीडियो बनाएंगे जो स्टैटिक पार्ट भी हो जाएगा और वहाँ से कुछ पॉइंट्स निकल के आते हैं एग्जाम के, तो उसके हम यहाँ पे थोड़ा सा रोक दिए हैं, है ना। हाँ, कुछ चीज़ों को हम जरूर इंक्लूड करते हुए चलेंगे जब हम बात करते हुए चलेंगे, क्योंकि वो रेलिवेंट है और कंसर्न में चीज़ें आ जाती हैं। तो ध्यान रखिएगा, हम यहाँ पे मैक्सिमम बातें सल्तनत काल से और मुगल काल से करने वाले हैं इस मेडिएवल इंडिया में, यानी मध्यकालीन भारत के इतिहास में। चलिए, तस्वीर हम दिखाएंगे आपको, जो भी मोन्यूमेंट्स वगैरह की तस्वीर दिखाएंगे या फिर जो भी राजा है कोशिश करेंगे कि उसकी तस्वीर हम दिखाएं। अब जो तस्वीर हमें अवेलेबल मिला है इंटरनेट पे, हम उसी तस्वीरों के माध्यम से है या फिर जो किताबों में मिला है उसी तस्वीरों के माध्यम से अपने आप को अपडेट करके रखा है। बाकी हम कोई उस ज़माने के तो है नहीं, आप जानते हैं कि हमारे पास उनका कोई फ़ोटो खींचू यंत्र से फ़ोटो खींच लिए हो, आ, आप समझ रहे हैं इस बात को। तो चलो हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है, मध्यकालीन भारत के इतिहास के बारे में आप देखते हैं आगे। सबसे पहले मध्यकालीन भारत के इतिहास का शुरू करते हैं और हमारा सबसे पहला पॉइंट होता है, एग्जाम के पॉइंट से भी रेलिवेंट है और ऐसे भी, त्रिपक्षीय संघर्ष यानी कि ट्री पैट्रियट स्ट्रगल। जो ट्री पार्टाइट स्ट्रगल है, त्रिपक्षीय जो संघर्ष है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन अलग अलग एग्जामिनेशन में पूछा गया है। पॉइंट है कि त्रिपक्षीय का मतलब क्या होता है, ध्यान से समझिएगा, बड़े गौर से आप चीज़ों को या देखने का सुनने का कोशिश कीजिएगा, ठीक है।
ध्यान रखिए, त्रि यहाँ पे मतलब ही है तीन, त्रि का मतलब क्या होता है बेटा? तीन। अब तीन पक्ष है, इसका मतलब कोई ना कोई तीन पक्ष होगा और उसके आपस का संघर्ष होगा, और जब आपस में संघर्ष है तो कोई कारण होगा। सिंपल बात है ना कि जब संघर्ष होता है तो कोई कारण होता है। बात को समझिए, तो जब संघर्ष है और उसका कुछ कारण है तो कुछ ऐसे समझिए कि तीन जो पक्ष थे वो कौन-कौन थे, ये देखिए मैंने लिखा हुआ है, मैं आपको बताते हुए चलता हूँ। तीन पक्ष में आप देखते हैं, सबसे पहला पक्ष जो हमें दिखाई देता है वो मैं बोर्ड पे लिखते चलता हूँ, आपको लिखा हुआ है फिर भी। सबसे पहला पक्ष हमें दिखाई देता है पाल। पाल दिखाई पड़ता है, पाल वंश, नाम सुना होगा आप लोगों ने, संस्थापक है इसके गोपाल, ठीक है, ये बात मैंने शायद लिखा होगा, हाँ संस्थापक गोपाल है। भारत के पूर्वी जो क्षेत्र है यानी कि जो बिहार, इनकी राजधानी मुंगेर हुआ करती थी, तो यानी कि जो बिहार का क्षेत्र है, बंगाल का क्षेत्र है, आप आज का जो बांग्लादेश का कुछ क्षेत्र है और झारखंड वगैरह मिलाकर के यूपी तक का जो एरिया था वो पालों के आ, कोर एरिया था। उसके बाद पाल अपने एक्सट्रीम में यानी कि अपने चरम में काफ़ी दूर तक भारत में विकास करते हैं अपने साम्राज्य का। लेकिन अगर कोर एरिया की बात करें तो कुछ यूपी के क्षेत्र यानी आधा आधा यूपी, हाफ यूपी हम कह सकते हैं, उसके बाद बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल और जो हमारा आज का बांग्लादेश का कुछ क्षेत्र, ये पालो पालो का जो है ना कोर एरिया था, ये पालो का सबसे कोर केंद्र था शासन का। राजधानी मुंगेर शिफ्ट किए हुए थे, यानी कि मुंगेर में राजधानी था पालो का, तो पूर्व में पाल थे। देखिए आप ज्योग्राफी पढ़ चुके हैं और जब आप ज्योग्राफी पढ़ चुके हैं और मैं जब एरिया को डिफाइन कर रहा हूं तो आपके मन में पूरा भारत का मैप घूम जाना चाहिए। अगर अभी भी भारत का मैप नहीं घूम रहा है तो इसका मतलब आपने ज्योग्राफी अच्छे से नहीं पढ़ा है। तो आप और पैसे पहले भी मैंने कहा कि आपके पास मैप होना ही चाहिए लगा हुआ, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि आप मार्क कीजिए, मैप को गंदा होने या मैप के खराब होने की चिंता मत कीजिए, वो पचास रुपए का चीज़ है, दोबारा फिर से खरीद के लाया जा सकता है। एक बार जीवन चला गया, एग्जाम चला गया, तो फिर वो पचास रुपए जो है ना बचाते रह जाएंगे। आ, कुछ ऐसे अनुभव है जो कि मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूं कि जब पढ़ाई लिखाई की मामला हो और बात कॉपी, कलम, किताब, अखबार और मैप का हो तो वहां पे आप कंजूसी ना करें। कपड़ा महंगा ना खरीदे, सस्ता खरीद ले, ठीक है। आप कोई दूसरे चीज़ों में अपनी कटौती कर ले। फिल्म देखने जाते हैं तो आप सिनेमा हॉल में ना जाए, अपने आ, मतलब आप जो भी लैपटॉप है या मोबाइल उसके हिसाब से देख ले, कटौती वहाँ कीजिए। लेकिन जब बात किताबों की हो तो वहाँ पर एकदम नहीं सोचिए कटौती करने का, मतलब सोचना ही नहीं है, उसको सबसे प्रायोरिटी पे रखिए क्योंकि वही अभी आपका प्रायोरिटी है। फिर एक समय ऐसा आएगा कि उनकी प्रायोरिटी थोड़ी कम हो जाएगी, बहुत कम हो जाएगी और फिर दूसरे प्रायोरिटी बढ़ जाएंगे, लेकिन वो समय आने में मुझे लगता है कि आपको अभी बहुत समय है, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो मैप वैप के बारे में मत सोचिए कि गंदा हो जाएगा, पैसे वैसे लग जाएंगे, ऐसा मत सोचो, ठीक है, मेरी बात समझना। तो पूर्व में पाल था, जब दूसरी बात हम लोग दूसरा देखते हैं, यानी त्रिपति त्रिपक्षीय है ना, तो दूसरा जो है ना प्रतिहार, गुर्जर प्रतिहार बोलते हैं। मैं प्रतिहार लिख देता हूं, गुर्जर प्रतिहार इसको अच्छे तरीके से बोलते हैं। और अगर मैं इसको खूब अच्छे तरीके से बात करूं, जो आज लोग अपने आप को गुर्जर कहते हैं, गुर्जर जो आ, आ, जो जातियां हैं यानी कि जो समुदाय हैं हमारे देश में, वो मुख्य रूप से जो पाए जाते हैं वो वेस्टर्न यूपी, जो पश्चिमी यूपी है, मध्य प्रदेश का कुछ क्षेत्र है जो बुंदेलखंड का एरिया है, गुजरात के कुछ क्षेत्र में, राजस्थान के कुछ क्षेत्र में और दिल्ली में। यानी कि अगर इसको अच्छे तरीके से हम डिफाइन करें तो दिल्ली को केंद्र मान ले और दिल्ली के आसपास के जो 100 किलोमीटर वगैरह का जो क्षेत्र है वहाँ पे गुर्जर वगैरह का आबादी ठीक ठाक है। जाटों की आबादी तो आप जानते ही हैं कि हरियाणा वगैरह में बहुत ज़्यादा है, पंजाब में बहुत ज़्यादा है, यूपी में भी है जो पश्चिमी यूपी। तो ये ये जो दो प्रधान जातियां हैं, वेस्टर्न यूपी और हरियाणा यानी दिल्ली के आसपास का सबसे प्रमुख समुदाय है। तो ध्यान रखिएगा ये वही प्रतिहार है, ठीक है, जो अपने आप को गुर्जर कह लिए हैं और आज ओबीसी में गिनती में आते हैं। जबकि ये अगर इसकी सही तरीके से हम ऐतिहासिक दृष्टिकोण देखें तो ये एक राजपूतों का वंश हुआ करता था, राजपूतों का एक वंश गुर्जर प्रतिहार बड़ा महान वंश थे और इसके सबसे महान शासक मिहिर कुल थे और इसके संस्थापक नागभट्ट प्रथम थे। तो नागभट्ट प्रथम संस्थापक एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं, लेकिन जो मिहिर भोज है उससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं कि गुर्जर प्रतिहार वंश के सबसे महत्वपूर्ण शासक मिहिर भोज कहलाते हैं, राजा भोज जिसको हम लोग बोल लेते हैं या मिहिर भोज बोल लेते हैं, नाम सुना होगा आप लोगों ने। तो गुर्जर प्रतिहार वंश बड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ऐतिहासिक दृष्टिकोण से राजपूतों की ही एक शाखा है, राजपूतों के ही एक कुल है जिसको यूपी में ठाकुर बोला जाता है और भारत के अलग अलग क्षेत्रों में इसको राजपूत कह दिया जाता है, प्रतिहार, ठीक है। तो इसका क्षेत्र मैंने बता दिया कि कहाँ पे है, तो इसका क्षेत्र समझ लीजिए कि जो एमपी और जो हमारा गुजरात और थोड़ा बहुत आ, क्या बोलते हैं राजस्थान वगैरह का जो क्षेत्र, दिल्ली से लेकर के वेस्टर्न यूपी तक का जो क्षेत्र है वो गुर्जर प्रतिहार के क्षेत्र है, उनके कब्जे में है, ठीक है। यहाँ तक कि दिल्ली जो बसाया गया था वो इन्हीं के द्वारा बसाया भी गया था, ऐसा कहते हैं। चलिए, और राजा तोमर, मतलब अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि दिल्ली किसने बसाया तो तोमरों ने बसाया था और तोमर वंश यानी कि ये इन्हीं वंश का एक शाखा माना जाता है। चलिए ठीक है। और तीसरा जो एक प्रमुख है जो इस इस त्रिपक्षीय संघर्ष के हिस्सा थे वो थे राष्ट्रकूट। बड़ा इंपॉर्टेंट है राष्ट्रकूट, संस्थापक इसके दंती दुर्ग है और ये दक्षिण भारत का बहुत इंपॉर्टेंट एक एक वंश माना गया है या वंश है। इतिहास में इनके लिए ठीक ठाक जगह इतिहासकारों ने रखा है, बहुत ठीक ठाक जगह इतिहासकारों ने रखा है, इन्होंने बहुत काम किया है राष्ट्रकूटों ने। तो जो मैंने आपको कहा ना कि अलग से हम पूरा क्षेत्रीय राजाओं का एक बनाएंगे वीडियो, उसमें राष्ट्रकूट के ऊपर हम बहुत बात करेंगे, ठीक है। तो राष्ट्रकूट को हम उसके लिए छोड़ते हैं, बहुत बात करना है, छोड़ेंगे हम आपको कुछ नहीं, बस मैं आपको एक तारतम्य बनाकर के चीज़ों को आगे बढ़ाना चाहता हूं। और जो भी चीज़ ऐसा लगेगा कि छूट रहा होगा उसको हम छोड़ेंगे, आपको लगेगा छूट रहा है लेकिन हम नहीं छोड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें पता है कि हमको कहाँ कहाँ कैसे डिलीवर करना है, इस वजह से आप पे दबाव भी नहीं पड़ना चाहिए। तो राष्ट्रकूट थे तीसरा, तीसरा क्या थे बेटा? राष्ट्रकूट। अब यहाँ पे देखो, अगर ये राष्ट्रकूट है तीसरा, तो पाल, प्रतिहार, राष्ट्रकूट, तीनों के संस्थापक का नाम और तीनों के एरिया आप समझ लिए। दक्षिण भारत में राष्ट्रकूटों का ठीक ठाक जगह था, बहुत अच्छा। और वो हमेशा, अच्छा एक चीज और यहाँ पे संघर्ष का कारण, ये बात तो हम आपको बताए नहीं, ये तो लिख दिए कि तीन लोग कौन थे, संघर्ष के कारण क्या थे। तो देखो संघर्ष का बड़ा इंपॉर्टेंट कारण है कहने के लिए तो कन्नौज पे अधिकार, कन्नौज उस समय बड़ा एक एक इंपॉर्टेंट शहर के रूप में उभरा था। जैसा कि हमने प्राचीन भारत के इतिहास में बताया था कि गुप्तों के पतन के बाद, यानी कि गुप्ता जब पतन होता है, हर्ष का जब उत्थान होता है, हर्ष यानी वर्धन डायनेस्टी का, तो गुप्तों के पतन के साथ पाटलिपुत्रा, वैशाली या उत्तर भारत के जो प्रमुख उस समय के क्या बोलते हैं शहर थे, वो डिक्लाइन में चले आते हैं। अच्छा, कौन सा प्रमुख शहर? वैसे प्रमुख शहर जिनका हमने प्राचीन भारत में भर भर के जिक्र किया है, चाहे बनारसी का हो, है ना, चाहे काशी का हो, या फिर वही काशी बनारस, ठीक है, या फिर हम पाटलिपुत्रा की बात कर रहे हो, या फिर हम वैशाली की बात कर रहे हो, तो इनका डिक्लाइन होने लगता है, इनका डिक्लाइन हो जाता है गुप्तों के पतन के साथ ही। लेकिन दरअसल डिक्लाइन गुप्तों के साथ ही, मतलब गुप्ता साम्राज्य के समय ही होना लगता है, क्योंकि ऐसा कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि गुप्तों के समय में शहर की क्या स्थिति थी, तो शहर पतन अवस्था में थी। ये लाइन अपने कॉपी में लिख लीजिएगा, ठीक है। गुप्तों के समय शहर जो है ना पतन अवस्था में थी, यानी कि डिक्लाइन के अवस्था में थी। लिख लीजिएगा अपने कॉपी में इस लाइन को, बड़े अच्छे तरीके से लिखिएगा, मैं यहाँ पे कुछ चीजें समझा रहा हूँ। तो अब जब डिक्लाइन है तो पाटलिपुत्र का डिक्लाइन और कन्नौज, उज्जैन जैसे शहरों का उत्थान होना शुरू होता है और बहुत तेजी से होता है। और बहुत समय के लिए कन्नौज तो एक समझ लें कि ठीक है एक क्षेत्र बन जाता है, शासन का एक जरिया बन जाता है, केंद्र बिंदु बन जाता है। तो ये संघर्ष जो है ना तीनों का, वो कन्नौज पे आकर के टिक जाता है। पूर्व से ये आ जाते हैं, ठीक है, लगभग उत्तर और उत्तर पश्चिम से, उत्तर और उत्तर पश्चिम से कौन आते हैं, गुर्जर आ जाते हैं, ठीक है, और दक्षिण से कौन आ जाते हैं, राष्ट्रकूट आ जाते हैं। ये बेचारा बीच में कन्नौज है, इसके अधिकार पे चल रहा है कहानी। कभी पाल अधिकार कर लेते हैं, कभी प्रतिहार अधिकार कर लेते हैं, कभी राष्ट्रकूट अधिकार कर लेते हैं। तो ये तीनों में चल रहा होता है, पूरा का पूरा एक आपस में लड़ाइयाँ चल रही होती है। अब इस लड़ाई को अगर ब्रॉड मानसिकता से देखो, जब कन्नौज कहते हैं ना तो हम इंडिविजुअल हो जाते हैं, थोड़ा सा ब्रॉड अपने आप को करें तो हम ये कहते हैं कि जो साम्राज्य विस्तार की नीति थी उस समय के राजाओं में, वो साम्राज्यवादी नीति कहीं ना कहीं एक दूसरों से उलझाए रखा, वही कारण है त्रिपक्षीय संघर्ष का।
ये जो मैंने लाइन बोला है ये यूपीएससी का लाइन है। साम्राज्य विस्तार का जो एक पूरा का पूरा सोच, यही जो है ना संघर्ष का मुख्य कारण हुआ करता है। अब यहाँ पे ऑब्जेक्टिव हो जाए, यानी कि एकदम बिल्कुल आ, टारगेट को फोकस करे तो कन्नौज है, टारगेट को फोकस नहीं करे ऊपर ऊपर से देखे तो भैया तुम लोग इसलिए लड़ रहे हो क्योंकि तुमको क्षेत्र का विस्तार चाहिए, तुमको दिखाना है कि हम इतना बड़ा राजा हैं तो हम इतना बड़ा राजा है। तो त्रिपक्षीय संघर्ष का कारण भी समझ में आ गया और कौन तीन थे ये भी समझ में आपको आ गया, ठीक है ना। आप जानते हैं कि पाल का ही धर्मपाल एक राजा था जिसने, आप कमेंट करो कि धर्मपाल एक राजा है जिसने एक विश्वविद्यालय बनाया, उस विश्वविद्यालय का नाम क्या है, आप एक बार कमेंट कीजिएगा तो जरा हमें, ठीक है। और फिर मैं आगे बढ़ता हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, और आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि हमारे पास एक बड़ा इंपॉर्टेंट डायनेस्टी है जो बिल्कुल साउथ इंडिया में, यानी कि चोल डायनेस्टी का नाम ही बताया था मैं, चोल है डायनेस्टी का नाम, और ये दक्षिण भारत का सबसे इंपॉर्टेंट है। और ये दक्षिण भारत में कहाँ है? तमिलनाडु में है। तमिलनाडु के क्षेत्र का एक आ, क्या बोलते हैं, तमिलनाडु के क्षेत्र का एक आ, वंश है चोल, ठीक है, तमिलनाडु का। चोर चेर पांडे, दरअसल मैं इसके बारे में छोटी सी बात आपको कर लूं तो ध्यान में रखिएगा। संगम युग में चोर चे चोल चेर और पांडे तीन वंश थे जो दक्षिण भारत का प्रमुख वंश थे, ठीक है। चेर जहां केरल का पूरा राजवंश के चेरों के पास था, ठीक है, केरल का पूरा राजवंश किसके पास था? चेरों के पास। जरा मैं इसको कर लूं, ठीक है। <clears throat> नाम सुना होगा संगम, ये विजयनगर का संगम नहीं है, ये संगम का पूरा साहित्य है, संगम साहित्य या संगम काल, ठीक है, ये है, ठीक है ना। तो इसमें हम देखते हैं चोल, चेर, पांडे, ठीक है, ये तीन होते हैं, ध्यान रखिएगा। जो चेर है वो केरल का क्षेत्र है, जो चोल है वो तमिलनाडु का क्षेत्र है, तमिल है, ठीक है। और जो पांडे है वो भी तमिलनाडु का क्षेत्र है। तमिलनाडु में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, तमिलनाडु आंध्र प्रदेश वगैरह का क्षेत्र है, ये भी वहीं पे है। और इस संगम काल का या संगम साहित्य के समय का सबसे इंपॉर्टेंट अगर किसी को हम मानते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा वंश है तो पांडे है। कहा जाता है कि संगम साहित्य के निर्माण में सबसे ज्यादा पांड्यों ने ही आ, आ, योगदान दिया और मदुरा में संगम साहित्यों का सबसे ज्यादा क्या हुआ, मदुरा में संगम साहित्य की रचना हुई। और फिर उसके बारे में देखो, जो संगम साहित्य को अगर आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि बाप रे, नौ निन्यानवे हजार साल तक, सॉरी नौ हजार नौ सौ साल तक निन्यानवे सौ राजाओं ने आ, आ, इतने ग्रंथों का मतलब एक मतलब ऐसा लिखा गया ना जिसका कोई हिसाब नहीं है, ठीक है। तो वो कुछ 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 ऐसा लगता है कि यार आउट ऑफ द वर्ल्ड जैसी बातें कर रहे हैं, है ना, ठीक है, जैसे आम भाषा में कहें तो फेंकने वाली। लेकिन उसमें से कुछ साहित्य बड़े इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम के कभी कभी क्वेश्चन बन जाते हैं, कभी नहीं बनते हैं, तो हम इसके ऊपर भी बात कर लेंगे। लेकिन ये जो चोल है, यहाँ चोल के कंसर्न में हमने संगम काल की बात की, तो ये जो चोल यहाँ पे आपको नजर आ रहे हैं ये दरअसल पुराने चोल हैं और बीच में चोलों का एक एक पूरा का पूरा व्यवस्था गड़बड़ हो गया था, यानी कि ये पुराने चोल हैं और इसके समय पल्लवों ने पूरा उस क्षेत्र पे अपना अधिकार किया था जो द्रविड़ शैली के मंदिर का निर्माण किया था। हम पल्लवों के बारे में बात करेंगे, तो द्रविड़ शैली का निर्माण किया था। फिर बाद में बाद में फिर सेकेंड टर्म जो चोल आया, जिसको नया चोल कहते हैं, वो चोल अभी हम पढ़ने वाले हैं, जिसका संस्थापक विजयालय था। जो पुराने चाल है चोल थे वो तो क्रैकाल जैसे राजाओं का चोल चोल था, जो क्रैकाल को जले हुए पैर वाले का राजा कहा जाता था, जो सबसे महान था पुराने चोल का शासक। तो ध्यान को रखिएगा, जो पुराने चोल है और जो नए चोल है उसमें अंतर है। जो पुराने चोल है वो फिर धीरे धीरे कहीं ना कहीं एक पतन अवस्था में आ जाता है और पालों का सामंत हो जाता है, यानी पालों के अधीन हो जाते हैं। लेकिन फिर पालों के डिक्लाइन के बाद फिर से चोल एक बार उभर के आते हैं और इस चोल को विजयालय आगे लेकर के चलता है। तो ये भी चीज़ कहीं कहीं आप पाए होंगे कि कहीं चोलों के बारे में करैकाल के बारे में बात हो रहा है, फिर संस्थापक यहाँ पे विजय विजयालय आ रहा है। तो ये चीज़ आप समझिएगा कि बीच में चोलों का जो पूरा का पूरा दौर था वो लगभग समाप्त था, वो पल्लवों का दौर चल रहा था, या फिर दूसरे तीसरे राजा होने करके पल्लव सबसे इंपॉर्टेंट थे। तो पल्लवों के बाद फिर जो दोबारा चोल आए वो फिर महान चोल हुए, जिसमें राज राजा और राजेंद्र प्रथम जैसे राजा हुए। उसी चोल की बात हम यहाँ पे करेंगे। चलिए ठीक है, बात करते हैं हम लोग, सॉरी है, तो हम लोग बात कर रहे थे किसके, चोल के बारे में बात कर रहे थे। और इसके फाउंडर कौन है, संस्थापक, यानी कि इसके संस्थापक है विजयालय, और इसकी राजधानी है तंजौर, तंजावुर भी बोला जाता है, तंजौर या तंजावुर भी बोला जाता है, ठीक है, तंजौर या तंजावुर भी बोला जाता है, ठीक है ना। चलिए अब आगे हम लोग अगर बात करते हैं तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि चोलों का जो इंपॉर्टेंट राजा है उसका नाम हमने यहाँ पे लिखा है, जिसमें दो राजा सबसे इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। वो क्या है, एक है राज राजा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है राज राजा, और राजेंद्र प्रथम ये दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है, याद याद रखिएगा। तो राज राजा सबसे महान शासक हुआ चोलों का, और बात ध्यान रखिएगा कि इसने राज राजेश्वर मंदिर का निर्माण तंजावुर में करवाया, जिसको तंजौर कहते हैं, ठीक है। राज राजेश्वर का मंदिर जो द्रविड़ शैली का एक सब महान कलाकृति माना जाता है राज राजेश्वर, जिसे आप बृहदेश्वर मंदिर भी कहते हैं। तो ये एग्जाम का क्वेश्चन वीवीआई है और यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन बहुत बार पूछे हैं, तो इसको आप बड़ा ध्यान से देखिएगा। पीडीएफ आपको मिल जाएगा, जो बातें मैं बोर्ड पे समझाता हूँ उसका पीडीएफ नहीं मिलेगा, लेकिन वैसे पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, तो राज राजा सबसे महान शासक है चोलों का, राज राजा याद रखिएगा, सबसे महान शासक चोलों का। उसके बाद दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट और महान शासक है वो है राजेंद्र प्रथम। राजेंद्र प्रथम की महानता का अंदाजा आप इसी से लगा लीजिए, और और भी बातें मैं बताऊंगा अभी, एक मिनट रुक जाइए। उसका महानता का अंदाजा आप इसी से लगा लीजिए कि राजेंद्र प्रथम हमला करते हुए, यानी कि दक्षिण भारत से, कहाँ तमिलनाडु का वो क्षेत्र है, दक्षिण भारत से क्षेत्रों को जीतते हुए और गंगा के किनारे तक पहुंच जाता है। गंगा यानी कि गंगा का मतलब होता है यूपी और बिहार का क्षेत्र, इसी को मुख्य रूप से गंगा कहते हैं, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। तो गंगा के किनारे तक पहुंच जाता है, गंगा तक पहुंच जाता है, और इसलिए इसने गंगा कोंड चोलपुरम का स्थापना किया और उसे अपनी राजधानी बनाया। यानी कि तंजौर से अपनी राजधानी कहाँ, गंगा कोंड चोलपुरम, ध्यान रखिएगा, गंगा कोंड चोलपुरम, वहां तक पहुंचता है और अपनी राजधानी बनाता है। आप अंदाजा लगाइए कि कैसा ये पूरा का पूरा दक्षिण भारत से, मान के चलो कि अगर यहाँ पे तमिलनाडु है और इस तरीके से हमला करते हुए बीच में कितने क्षेत्र आए होंगे, जंगल आए होंगे, झाड़ियाँ आए होंगे, छोटे छोटे राज्य आए होंगे, छोटे छोटे राजाएं आए होंगे, सबको जीतते हुए और ये कलकल बहती हुई गंगा के किनारे पर आकर के और कहता है कि मैंने गंगा को जीता, गंगा के पास के क्षेत्रों को जीता है और मैं गंगा चोल हूँ, यानी कि गंग गंगे कोंड चोल अपनी उपाधि जो धारण किया। तो ये बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है इतने क्षेत्र तक पहुंच जाना, इतना क्षेत्र तक। फिर आ, हम आपको क्या बोलते हैं, अशोक को पाते हैं कि अशोक जो है ना उत्तर भारत से, यानी कि पटना, वो भी गंगा के किनारे है, तो एक गंगा से निकलता है अशोक और फिर कहाँ तक पहुंच जाता है, नर्मदा तक पहुंच जाता है नीचे। तो आप देखिए नदियों का हमारा कितना इंपॉर्टेंट है कि जो नदियों से रिलेशन कैसा हमारा, गंगा के किनारे का अशोक नर्मदा के किनारे जाकर के और ब्राह्मी लिपि में अपना नाम कहता है कि हम अशोक हैं, ठीक है, गंगा के किनारे वाला अशोक नर्मदा के किनारे पे। और यहाँ पे ये नर्मदा वाला नर्मदा वाला राजेंद्र प्रथम गंगा के पास जाके कहता है कि हम गंगा कुंड चोल हैं। मेरी बात को बड़े अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा, अगर रिलेशन बना करके आप चीज़ों को पढ़े तो आपको तुरंत याद हो जाएगा। चलिए, इस वंश का अंतिम शासक है राजेंद्र तृतीय, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, अंतिम शासक है इसलिए इसका नाम यहाँ पे हमने ऐड कर लिया है। तो मैंने चोरों के बारे में बताया, राजराजा, और इसी के नाम से जानते हैं मंदिर है राजराजा, राजराजेश्वर, बृहदेश्वर मंदिर कहते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा है, इसको डालना बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कहाँ निर्माण है बृहदेश्वर मंदिर? तंजावुर, राजधानी में ही होगा ना। देखो सिंपल चीज है, जब भी कुछ चीज ऐसा होगा तो वो राजधानी में होगा।
मैक्सिमम चीज़ें ऐसा ही होता है कि कुछ बड़ा अगर हो, जैसे खजुराहो क्षेत्र था चंदेलों का, तो उन्होंने खजुराहो पूरा बना दिया और आप जानते हैं आज भी खजुराहो कैसा है। तो उसी तरीके से जिसका जो क्षेत्र है वहाँ पे वो डेवलपमेंट अपने आकार, पटना देखो मौर्यों का था या फिर पटना आगे चल करके गुप्तों तक एक केंद्र बिंदु था, तो पटना का डेवलपमेंट बहुत हुआ। पटना में बहुत व्यापार और ये और वो दुनिया भर के पटना पेंटिंग और पटना कला ये सब कुछ चलते रहा पटना में। हालांकि वो पटना कला पटना पेंटिंग बाद में आता है, ठीक है, सब कुछ चलते रहा, लेकिन डिक्लाइन के साथ भी क्षेत्र का डिक्लाइन भी होता है, यही बात आप समझ लीजिए। चलिए चोलों के बारे में हम लोगों ने बात कर लिया है बहुत सारा, आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये हमने बात किया था, अब ये दिखाते हैं आपको बृहदेश्वर मंदिर, यहाँ पर देख लीजिए। और ये जो फोटो आपको लगा है ये राज राजा का फोटो है। ये तस्वीर अब चूंकि मैंने पहले भी कहा कि जो भी मेरे पास तस्वीर है वो कहाँ से लाऊंगा, मैं नेट से ही लाऊंगा, ठीक है। तो ये तस्वीर है राज राजा का, ये ऐसा मूर्ति बना हुआ है तमिलनाडु में, और ये बृहदेश्वर मंदिर ये है। इस दोनों को आप अच्छे तरीके से देख लीजिए। मैं यहाँ पे हूँ तो ये राज राजा है, सबसे महान शासक चोलों का, आप समझ लीजिए। घोड़े पर भी देखिए कैसा तन के बैठा है, है ना। चलिए तो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ने के बाद हमारा जो सेगमेंट होता है बड़ा इंटरेस्टिंग सेगमेंट है, और वो है हमारा, अच्छा चोलों के बारे में एक छोटा सा पॉइंट और, सॉरी चोलों के बारे में एक छोटा सा पॉइंट ये है कि चोलों का दो तीन पॉइंट यहाँ पे जो मैंने लिखा है इसको देख लीजिए। और ये तस्वीर देखिए, ये किसका तस्वीर है, नटराज का। और जब नटराज की तस्वीर आप देखते हैं तो ये इसमें कौन सा भगवान है, तो इसमें भगवान शिव है, भगवान शिव है। इसका मतलब चोलों का इष्ट देव कौन थे, शिव थे, क्योंकि ये चोलों का प्रतीक, ये तस्वीर देखने के बाद चोल वंश समझ में आता है, ये चोलों का प्रतीक है। यानी कि इस इस तस्वीर को देखने के बाद हमें ऐसा लगता है कि चोल ही है ये, ठीक है। तो जैसे होता है ना कि किसी का कुछ तक, जैसे पंजा दिखा दिया तो लगता है कि हाँ ये कांग्रेस है, जैसे कमल दिखा दिया तो बीजेपी है, जैसे झाड़ू दिखा दिया तो आप पार्टी है, तो ये चोल है। ये क्या है, ये चोल है, यानी कि चोलों का ये सिंबल है, ये बात समझ लीजिए। इतना इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट है ये। तो नटराज शिव कौन सा है, ये क्या है, शिव है। और शिव जो यहाँ पे अपनी मुद्रा है वो कौन सा मुद्रा है ये भी बता दूं, तो ये मुद्रा है तांडव मुद्रा है, तांडव मुद्रा, तांडव मुद्रा है बेटा, तांडव मुद्रा, मुद्रा, तांडव मुद्रा, ठीक है ना। चलो ठीक है, ये बात समझ में आ गया। अब यहाँ पे पॉइंट एक और है कि इसमें भगवान शिव के कितने हाथ है, कितने हाथ है, तो ये भगवान शिव के चार हाथ है, इसमें चार हाथ है, चार हाथ है इसमें भगवान शिव के चार हाथ। दिखाऊं, देखो, एक, एक, दो, तीन, चार। एक झटके मिलेगा तो लगेगा पता नहीं कितने सारे हाथ है, ऐसा लगता है, ऐसा कुछ नहीं है, चार ही हाथ है, ठीक है, चार ही हाथ है, याद रखिएगा। और ये तांडव मुद्रा है भगवान शिव के, तो ये शिव के उपासक थे, याद रखिएगा। नटराज इसका नाम है, ये बात आप लोग पहले से भी जानते होंगे, लेकिन जो मैंने बताया उसको अपने कॉपी में जरूर लिख लीजिएगा, क्योंकि ये लिखा हुआ नहीं मिलेगा, ये लिखा हुआ मिल जाएगा, ठीक है। तो हमने नटराज की बात कर लिया, चलिए। और चोलों की एक सबसे महत्वपूर्ण जो विशेषता था वो था स्थानीय स्वशासन, और स्थानीय स्वशासन इतना इंपॉर्टेंट था, एम वी वी आई, स्थानीय स्वशासन इतना इंपॉर्टेंट था चोलों का कि अगर हम इसके बारे में बात करें तो आपको मैं बताऊं कि जितने भी पीसीएस वगैरह का जो एग्जामिनेशन होता है और ख़ास करके इतिहास वगैरह से, तो स्थानीय स्वशासन का संभावना सबसे ज़्यादा होता है एग्जाम में क्वेश्चन पूछने का, क्योंकि आज भी जानते हैं कि हमारे स्थानीय स्वशासन है जिसे हम पंचायती राज के नाम से जानते हैं, और पंचायती राज व्यवस्था हमारे देश में तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बिरानवे के द्वारा हमारे संविधान में ऐड किया गया, लेकिन आर्टिकल 40 के द्वारा हमारे संविधान में पहले से ये मौजूद था जिसमें पंचायती राज के गठन की बात की गई थी। ये सारी बातें हमने आपको बताया है, यहाँ पर सिर्फ एक रिविजन जैसा चल रहा है, ध्यान रखिएगा। ये पंचायती राज व्यवस्था ऐसा नहीं है कि एक नई अवधारणा है, हाँ उसका पैकेजिंग जरूर नहीं है, मतलब कि जो जिस पैकेट में बंद होकर के हमको पंचायती राज परोसा जा रहा है, जिस पैकेट में बंद होकर के हम पंचायती राज को अनुभव करते हैं, वो पंचायती राज का पैकेट नया है, लेकिन पंचायती राज टर्म और पंचायती राज की अनुभूति वो बहुत पुराना है। पैकेट नया है लेकिन उस अनुभव अनु, वो अनुभव बहुत पुराना है अपने देश के लिए, और वो अनुभव चोलों ने दिलाया है अपने लोगों को, पंचायती राज व्यवस्था, स्थानीय स्वशासन। और ये इतना इंपॉर्टेंट था कि स्थानीय स्वशासन को जो चुनने वाले चुने जाते थे उसका पूरा का पूरा प्रक्रिया था। मैं यहाँ पे सारी बात नहीं बताऊंगा क्योंकि उसके लिए सिर्फ अलग से चालीस पैंतालीस मिनट का वीडियो चाहिए। मैं आपको बता रहा हूँ कि अब वहाँ के लोगों को चुने जाते थे, आज भी आप चुनते हैं। यहाँ पे देखिएगा चुने जाने के बाद जो वहाँ पे शासन में बैठा हुआ, चाहे राज राजा हो चाहे राजेंद्र प्रथम, ये दोनों सबसे इंपॉर्टेंट शासक है, वो भी हस्तक्षेप नहीं करते थे पंचायती राज व्यवस्था में। इतनी बड़ी बात है, यानी कि जो डिसीजन ले लेता था ना ग्राम पंचायत के स्तर पे, इसमें वो डिसीजन सर्वमान्य होता था, एकदम मानना है। और अगर कोई अधिकारी आकर के वहां पे टॉर्चर करता है तो उस अधिकारी को सस्पेंड कर दिया जाता था, निलंबित कर दिया जाता था, सजा भी दी जाती थी अलग से। तो मतलब जो स्थानीय स्वशासन था चोलों का, वो मतलब अपने सबसे मतलब इस, ये आदर्श है, मतलब ऐसे समझ लो कि ये आदर्श है, आदर्श, ठीक है, ये आदर्श है। मतलब इससे अच्छा स्थानीय स्वशासन न पहले था और न आज है। तो यानी कि अगर अभी स्थानीय स्वशासन है तो इन आदर्शों पर, यानी चोलों के स्थानीय स्वशासन के आदर्शों तक पहुंचने की कोशिश कर रहा है, जो पहुंचेगा नहीं, क्योंकि अगर इसकी पूरी बात मैं आपको बता दूं ना तो आप एकदम दांतों तले उंगली काट लेंगे कि इतना मतलब ऐसा, मतलब समझ रहे हो कि एक्सट्रीम टाइप का, जो अगर जैसे हमारे यहाँ मुखिया होता है, अगली बार मुखिया चुन लिया जाएगा, और ऐसा नहीं होता था, एक बार बन गए हो दूसरा बार तुमको नहीं चुना जाएगा, और न तुम्हारे संबंधियों को भी नहीं चुना जाएगा।
मतलब आप समझ रहे हैं ना कितनी बड़ी बात है। और भी बहुत सारी बातें हैं, चलो मैं इसके बारे में बात अलग से कर लूँगा अगर ज़रूरत हो तो। तो स्थानीय स्वशासन इसका सबसे प्रमुख विशेषता था, याद रखिएगा। और यहाँ पे कुछ है कंबन कुट्टन जैसे तमिल साहित्य के प्रमुख कवि हैं। कंबन कुट्टन, कभी-कभी एग्जाम में क्वेश्चन कंबन और कुट्टन से आ जाते हैं। इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, इंग्लिश वाले बच्चे परेशान नहीं होंगे, हिंदी वाले बच्चे परेशान नहीं होंगे। पीडीएफ भी आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा। अपना कॉपी भी चलाते रहिए हमारे साथ, क्योंकि कुछ चीज़ें जो मैं बता जाता हूँ वो शायद आपको पीडीएफ में नहीं मिलेगा, वो पीडीएफ में लिखा हुआ नहीं मिलेगा। तो हमारा काम इसलिए होता है ना, हम किस लिए, अगर सब कुछ पीडीएफ से आप पढ़ लिए तो फिर हमारा काम क्या है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब आगे बढ़ते हैं, अब हमारे पास है मुस्लिम आक्रमणकारी, यानी कि हम लोग बात करेंगे यहाँ पे भारत में अरबों का आक्रमण। यहाँ पे लिख देता हूं मैं अरबों का, ठीक है, अरबों का आक्रमण। अरबों के आक्रमण के बारे में हम लोग बात करेंगे अभी, अरबों के आक्रमण के बारे में। देखिए कुछ चीज़ें मैं थोड़ा सा आपको समझा देना चाहता हूं जो कि आपके लिए बड़ा ज़रूरी है, ठीक है। क्या है वो जरा मैं बताऊं। देखो ये जो है ना, ये हमारा भारत है, ठीक है, ये हमारा भारत है और ये रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड है, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. और यहाँ पे अरब अरबियन जो है ना पूरा का पूरा पेनिनसुला है, आप जानते हैं अरबियन पेनिनसुला, ठीक है। ये हमारा अरब सागर है, अरब सागर है, ठीक है। और ये हमारा इंडियन इंडियन ओशियन है और ये हमारा बंगाल की खाड़ी है। ये बात आप लोग जानते हैं अच्छे तरीके से, तो मैं यहाँ पे बंगाल की खाड़ी भी कर दूं, ठीक है, बंगाल की खाड़ी। ये हिंद महासागर है और ये हमारा भारत है, ठीक है। ऊपर में चीन है और ये अरब देश है, ये अरब देश है, है ना। और यहाँ से फिर आप जानते हैं ये यहाँ पे भूमध्य सागर है और फिर ये ईरान इराक वगैरह ऐसा करके एरिया है सब यहाँ पे। चलिए ठीक है, लिख देता हूँ ईरान इराक, ठीक है, ये ऐसा करके एरिया है जो हमारे ही क्षेत्र में है। अब यहाँ पे एक बात बड़ा ध्यान से समझिएगा आप लोग, इस्लाम का उदय होता है और इस्लाम के उदय के साथ एक नई शक्ति, एक बात मैं आपको बता दूं बड़े तरीके से और इस बात को समझिएगा कि पूरे दुनिया में इस्लाम से जल्दी और इस्लाम से तेजी में बढ़ने वाला कोई दूसरा धर्म नहीं।
और उतना विशाल शक्ति कम समय में बनने वाला फिर कोई दूसरा धर्म भी नहीं रहा है पूरे अपने भारत दुनिया के इतिहास में, तारीखों में, ठीक है। क्योंकि अगर आप ध्यान रखिएगा तो जो मोहम्मद साहब थे उनके कुछ ही दिनों के बाद, यानी कि उनके जब चीज़ों को उन्होंने फॉर्म किया था और एक पूरा रूल्स रेगुलेशंस और एक नए रिलीजन को लोगों के सामने में रखा, लोग उनको एक्सेप्ट किए, प्यार किए और वो आज जानते हैं। तो फिर वहाँ से जब चीज़ें शुरू हुई तो मात्र सौ साल में ही वो भारत पहुँच गए। बौद्ध धर्म इतना पुराना है, ठीक है, उनको आसपास के क्षेत्रों में बढ़ने के लिए या फैलने के लिए कनिष्क तक इंतजार करना पड़ा। यानी कि चार सौ तिरसठ ईस्वी में भगवान बुद्ध का जन्म होता है और कनिष्क कहाँ अठहत्तर, यानी कि 500 साल लग गए कनिष्क, तब जाकर के कहीं बौद्धों का आसपास के क्षेत्रों में विस्तार हुआ और वो भी खत्म होने लगा। लेकिन इन ये सिर्फ 100 साल में ही भारत पहुंच जाते हैं, आसपास के क्षेत्रों को जीतते हुए, आसपास के क्षेत्रों पे अपना कब्जा जमाते हुए, ठीक है, मात्र 100 साल में, आप समझ रहे हैं। तो बड़ी बात है, ठीक है, बड़ी बात है। अच्छा, भारत क्यों आते हैं, ये बात पे ध्यान में रखने की चीज़ है कि भारत क्यों आते हैं लोग, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये है आपका अंग्रेज, अंग्रेज यानी कि पूरा वेस्टर्न कह सक, कह सकते हैं यूरोप, ठीक है, यूरोप। ये भी भारत में व्यापार चल रहा था इनका, कुछ इस तरीके से व्यापार चल रहा था। ये पूरा का पूरा अफ्रीका है, ठीक है, कुछ इस तरीके से व्यापार इनका भारत के साथ चल ही रहा था। ऐसा नहीं कि व्यापार नहीं चल रहा था, व्यापार चल रहा था। लेकिन जब इस्लाम का आक्रमण हुआ तो, या फिर इस्लाम जब तेजी से फैलने लगा तो इन सब क्षेत्रों पे वो पूरा का पूरा अपना कब्जा जमाते हुए भारत के इस इलाके में पहुंचे, यानी कि वेस्टर्न इलाके में, जो आज का पाकिस्तान है। मैं उस समय के भारत की बात कर रहा हूँ, ठीक है, जो आज का पाकिस्तान है, जो सिंध का क्षेत्र है, यानी कि सिंधु नदी के इंडस रिवर के क्षेत्र के आसपास पहुंच गया सिर्फ सौ सालों में, और यहाँ पे शासन करने लगा और यहाँ पे व्यवस्था अपना बनाना शुरू कर दिया। तो पॉइंट है, और यूरोप के लोग भी भारत से व्यापार करना चाहते थे या भारत आना चाहते थे। दिक्कत यह है कि सब भारत ही क्यों आना चाह रहा है, ये भी बात आप समझिएगा। यहाँ पे चीन में आगे चलकर जब मंगोल, जो चंगेज खान जो मंगोल के थे, वो जब महान यहाँ पे रौंदते हुए वो भी भारत की तरफ आए थे, लेकिन फिर भारत नहीं आ पाए, वापस चला गया, लेकिन भारत की तरफ। तो ये सारे लोग भारत की तरफ क्यों आ रहे हैं, कभी आपने इस तरीके से सोचा है क्या? बस एक ही कारण था, सिर्फ एक कारण, और वो एक कारण क्या था? समृद्धि। समृद्धि सबसे पहला समृद्धि था हमारा धन का, बहुत धन था हमारे पास, मतलब धन की समृद्धि थी। और दूसरा ज्ञान का। ये दो समृद्धि भारत में हमेशा से रहा है और इसी दोनों समृद्धि के लिए अलग-अलग तरीके से लोग आए हैं। जो आ, हमलावर है, आक्रमणकारी है, वो धन के लिए आए हैं, याद रखिएगा। और जो विद्वान है, जो ज्ञान लेना चाहता है, वो ज्ञान के लिए आए हैं, चाहे वो बौद्ध धर्म से जुड़े हुए ज्ञान हो, चाहे हमारे जो पुरातन संस्कृति है उसको लेकर के ज्ञान हो, जैन से लेकर के ज्ञान हो, या फिर आगे चल कर के जब हम देखते हैं कि गुरु नानक जैसे लोग जन्म लेते हैं हमारे यहाँ और एक नए परंपरा की शुरुआत करते हैं, सिख परंपरा की, उनका ज्ञान हो या फिर जो भी हो। तो ये दो चीज़ हमेशा से हमारे पास रहा है। बस ये है कि हम लोग कुंठित हैं, मतलब दूसरे की चीज़ों को देख करके अट्रैक्ट ज़्यादा हो रहे हैं, लेकिन इतिहास, मैंने कहा कि बनाने वालों ने इतिहास से बेहतर सब्जेक्ट नहीं बनाया। इतिहास को अच्छे तरीके से देखेंगे तो यही दो चीज़ है जो कि भारत की तरफ लोगों को अट्रैक्ट किया है और आज भी अट्रैक्ट कर रहा है। इस बात को ध्यान रखिएगा, कहीं कम कमोबेश आज भी अट्रैक्ट कर ही रहा है। चलिए ठीक है, तो ये अट्रैक्शन हमको लगता है समझ में आपको आ गया। अब हम देखते हैं कि क्या हुआ था। तो ये अरबों का आक्रमण की बात करते हैं और पहला अरब यानी कि ये जो सेनापति था मोहम्मद बिन कासिम 712 एडी में भारत पे आक्रमण करता है, पहला मुस्लिम आक्रमणकारी है। और ये तीनों एग्जाम का क्वेश्चन है। तीनों एग्जाम के क्वेश्चन बनने का मतलब क्या है कि पहला मुस्लिम आक्रमणकारी कौन है, तो मोहम्मद बिन कासिम, ठीक है। ये कौन था, तो अरबों का सेनापति था। कब आक्रमण किया, 712 एडी में आक्रमण किया। किस क्षेत्र में आक्रमण किया, तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि किस क्षेत्र में आक्रमण किया, मैं फिर से लिख दूं, सिंध प्रदेश में। सिंध प्रदेश, सिंध प्रदेश यानी कि जो आज के पाकिस्तान के पास जो एरिया है उस पे आक्रमण किया है, सिंध प्रदेश पे आक्रमण किया है, ठीक है। कहाँ आक्रमण किया, सिंध प्रदेश पे। यही था वो मोहम्मद बिन कासिम। हालांकि तस्वीरें मैंने पहले भी कहा कि जो इंटरनेट पे अवेलेबल है, मैं उसी तस्वीरों के साथ अपनी चीज़ों को चला रहा हूँ, क्योंकि उस समय मैं उस समय का मैं था नहीं और ना ही उस समय कोई फ़ोटो वोटो खींचने का यंत्र हुआ करता था। आप शायद समझ सकते हैं यंत्र था या नहीं था, आप कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो ये मोहम्मद बिन कासिम है, ठीक है, इसी ने आक्रमण किया था भारत पे सात सौ बारह एडी में। और पहली बार इस्लाम धर्म से और इस्लाम से रूबरू हुए थे हिंदुस्तान के लोग, यानी कि हिंदुस्तान तो नहीं कह सकते मैं, उस समय भारत के लोग, उस समय के लोग पहली बार। और ये हिंदुस्तान शब्द भी ईरानियों के द्वारा दिया गया है और जो बहुत बाद में चल करके दिया गया हिंदुस्तानी, हिंदुस्तान नाम, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा ये सिंध के आसपास का प्रदेशों पे इन्होंने सबसे पहले आकर के कब्जा जमाया, वहाँ के राजाओं को हराया और वहाँ तक अपने प्रदेश का विस्तार किया।
सिंध के इस पार अभी तक नहीं आए थे, लेकिन फिर आगे चल करके ऐसे भी आक्रमणकारी हुए जो सिंध तक आते हैं। तो अभी आप देखिएगा सिर्फ आक्रमणकारियों का एक पूरा पूरा दौर आएगा, जो कि इंडस वैली सिविलाइजेशन में आपने देखा था कि किस तरीके से बाहरी लोग, मध्य एशिया से लोग हमारे देश में आए थे और यहाँ के जो स्थानीय निवासी थे उनके साथ उनका लड़ाई भी हुआ था, जिसमें हमने दसराज्य युद्ध की वर्णन किया था जब हम हड़प्पा इंडस वैली सॉरी जब हम वैदिक एज पढ़ रहे थे उस समय की बात हम यहाँ पे कर रहे हैं। ठीक है, चलिए, तो ये बात आप लोगों ने समझ में आ गया कि ये पहले आक्रमणकारी है, फोटो भी आप लोगों ने देख लिया। अब यहाँ पर देखते हैं कि दूसरे आक्रमणकारी हमारे पास, या फिर प्रमुख आक्रमणकारी, दूसरे नहीं कह सकते, महमूद गजनबी है दूसरे आक्रमणकारी। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। यहाँ से यहाँ पर दो तीन तस्वीरें हैं जो कि आपको दिखाई दे रहा होगा, कुछ बातें आपको पहले से पता है। ये आ, क्या बोलते हैं, हमारा सोमनाथ का मंदिर है, सोमनाथ का मंदिर है, सोमनाथ टेम्पल। जो वर्तमान का सोमनाथ मंदिर है वो दोबारा से बनाया गया है। ये टूटा फूटा बिखरा सा सोमनाथ का मंदिर है और ये तस्वीर लगभग 1859 का है, जहाँ तक मुझे याद है ये 1859 का तस्वीर है। तो ये जो रियून है यानी कि पूरा खंडहर जैसा है, सोमनाथ टेम्पल है। ये भी भगवान शिव का टेम्पल था। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि सोमनाथ टेम्पल किस भगवान से जुड़ा हुआ है, तो भगवान शिव से जुड़ा हुआ है सोमनाथ टेम्पल। मैं फिर से बता दूं, भगवान शिव से जुड़ा हुआ है सोमनाथ टेम्पल। चलिए ठीक है, उसके बाद एक और तस्वीर जो आपको यहाँ पे दिखाई देता है वो जो ऊपर में है, यह है आपका गजनवी। ये आपका गजनवी है जिसने सत्रह बार भारत पे आक्रमण किया था, सत्रह बार भारत पे आक्रमण किया था। और इनका सबसे इम्पोर्टेंट आक्रमण था सोमनाथ के मंदिर पे, जो 1025 एडी में इसने आक्रमण किया था, शिव मंदिर पे हमला किया था और शिव मंदिर को तोड़ा था, तोड़फोड़ किया था। यहाँ पर जो भी सोने चांदी वगैरह सब लूट पुट करके लेके चले गए थे। और इनके साथ ये ये पॉइंट आपको शायद ध्यान में रहेगा, महमूद गजनवी 1025 17 बार आक्रमण किया था, फोटो भी आपको दिख रहा है। उसके बाद यहाँ पे एक तस्वीर देखते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और इनका नाम है अलबरूनी। यहाँ पे लिखा हुआ है अल बेरूनी, ठीक है, अल बेरूनी है नाम इसका, अल बरूनी बोलते हैं, अल बरूनी बोलते हैं, जो जो भी आप बोल लीजिए, ठीक है। और इनके किताब का नाम है किताब उल हिंद, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है किताब उल हिंद, किताब का नाम है, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है किताब उल हिंद, इनके किताब का नाम है। और यहाँ पे एक बात ध्यान में रखिएगा कि ये किसके साथ आए थे, तो गजनवी के साथ आए थे। और जो मैं बात बोल रहा हूँ यही एग्जाम का क्वेश्चन है, यानी कि एग्जाम का क्वेश्चन क्या है बेटा, एग्जाम का क्वेश्चन है कि अलबरूनी किसके साथ भारत आया था, तो गजनबी के साथ भारत आया था। ये एग्जाम का क्वेश्चन है। एग्जाम का क्वेश्चन बना है कि अलबरूनी के किताब का नाम क्या है, तो किताब उल हिंद अलबरूनी के किताब का नाम है। एग्जाम का क्वेश्चन है कि ये एक विद्वान था, कोई शासक और कोई सेनापति नहीं था, और भारत के जितने भी संस्कृति है और यहाँ के स्थानीय राजा है उनका जो पूरा का पूरा रिवाज है उसके ऊपर में बहुत सारी बातें इन्होंने किताब उल हिंद में किया है। बहुत सारी बातें यहाँ पे किस तरीके से रिवाज चलती है, सती प्रथा और ये और वो सब कुछ के बारे में बात किया, क्योंकि हम जानते हैं कि गुप्तों के समय ही सती प्रथा शुरू हो जाता है, यानी कि यह भानुगुप्त के ऐहोल अभिलेख में सबसे पहले सती का प्रमाण मिलता है। ये एग्जाम का क्वेश्चन बना है जिसको मैं दोबारा दोहरा रहा हूँ। देखो जब मैं बात बोलता हूँ ना, आपको लगता है कुछ कैजुअली ऐसे ही बोल के चला गया, नहीं ऐसा नहीं है बेटा, ध्यान रखिएगा जब मैं यहाँ खड़ा हूँ तो एग्जाम की चीज़ें बहुत तेज आती है, और चाहे आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी करो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करो, सारे एग्ज़ाम के लिए रेलिवेंट है, सारे एग्ज़ाम के लिए, सभी स्टेट के एग्जामिनेशन के लिए, चाहे वो बिहार दरोगा के लिए हो, यूपी दरोगा के लिए हो, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के व्यापम के लिए हो, या बिहार एसआई के लिए, बिहार पीएससी के लिए हो, यूपी के लिए हो, सीजी के लिए हो, या यू उत्तराखंड के लिए हो, हरियाणा के लिए हो, किसी के लिए हो, पूरे भारत में एसएससी के लिए हो, बैंक के लिए हो, पूरे भारत में जिस चीज़ का भी आप एग्जाम का तैयारी करते हैं सारे एग्जामिनेशन में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देख लीजिए, अगर वो क्वेश्चन ना पूछे जाए तो फिर ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे तस्वीरें आपने देख लिया और ये भी चीज़ें देख ली, तो यहाँ पे हमारा काम समाप्त होता है। अलबरूनी को और गजनबी को गौर से देखिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला हमारा पॉइंट है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि हम लोग चलते हैं गोरी। अब देखो लगातार आक्रमणकारी हमारे यहाँ आ रहे हैं, लगातार आ रहे हैं ना, अब दिख रहा है लगातार आने का क्या कारण है वो बात हमने आपको बताया। क्या कारण बताया? दो ही कारण थे, एक ज्ञान, अलबरूनी किस लिए आया? ज्ञान के लिए आया, और दूसरा समृद्धि यानी कि धन के लिए, तो धन के लिए आएगा। तो ये सारे धन और अपने, ये तो पृथ्वीराज चौहान है, ये धन और अपने जो क्या बोलते हैं साम्राज्य विस्तार की नीति है वो भारत में बहुत कुछ था, जानते हैं, मतलब भारत में ऐसा था कि जो भारत में एक बार आया ना तो वो यहाँ का हो गया। सिर्फ अंग्रेज को छोड़ करके कोई ऐसा आक्रमणकारी नहीं है जो यहाँ आया हो और यहाँ का नहीं रह गया हो, चाहे वो इंडस इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाद आने वाले वैदिक आर्यन हो या इंडो ग्रीक हो, जो ग्रीको रोमन शासक वगैरह है, है ना, बहुत सारे हैं, कुजुल कटफिसस और कनिष्क वगैरह सब यहाँ के हैं, सब यहाँ आकर के यहाँ शक हो गए, कुषाण हो गए, हुन हो गए, आ, आ, उसके बाद पार्थियंस हो गए, आ, ये सारे के सारे यहाँ आए और यहीं के होकर के रह गए, ठीक है। उसके बाद जब मिडिल इंडिया में आते हैं तो हम देख रहे हैं गोरी हो गए, इससे पहले आपने देखा गजनबी, उससे पहले काश, सब यहाँ आए और यहीं के होकर के रह गए। याद रखिएगा ये ऐसा है जहाँ पे चीज़ों को अपनी तरफ खींचती है और अपना बना लेती है। अंग्रेज़ यहाँ का अपना नहीं बन पाया, हाँ कुछ अंग्रेज़ रहे लेकिन अंग्रेज़ यहाँ पे अपना नहीं बन पाया क्योंकि वो राष्ट्रवाद के बड़ा अलग तरीके का फॉलोअर था। खैर चलिए हम उसके बारे में बात करेंगे जब हम मिडिवल इंडिया में चलेंगे। तो ये गोरी है, मोहम्मद गोरी।
गोरी यहाँ पर देख लीजिएगा, ये मोहम्मद गोरी है और ये पृथ्वीराज चौहान है, ठीक है। पृथ्वीराज चौहान में यहाँ पर तो चौहान लिखा हुआ है, गोरी में नहीं लिखा हुआ है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मोहम्मद गोरी है ये, ठीक है, मोहम्मद गोरी है। अब इनके बारे में पॉइंट क्या है वो देखिए। तो मोहम्मद गोरी को जब भारत पे आक्रमण किया था या भारत पे आक्रमण के बारे में आगे बढ़ रहा था, तो सबसे पहले इसे किसने हराया था, ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है। तो सबसे पहले इसे राजा भीम ने हराया था, 1178 में हराया था, 1178 में राजा भीम ने। किसको हराया था? इसे हराया था, गोरी को राजा भीम ने। सोलंकी वंश के राजा थे राजा भीम, चा, सॉरी चालुक्य, हाँ वही सोलंकी, चालुक्य वंश के राजा थे राजा भीम, जो 1178 में गोरी को हराया था, ठीक है। चलिए आगे, उसके बाद गोरी फिर अब छुटमुट आक्रमण वगैरह तो चलते रहता है, लेकिन एक बार फिर पूरे तैयारी से आता है और इस बार दिल्ली का राजा बना बैठा है कौन? पृथ्वीराज चौहान। पृथ्वीराज चौहान बहुत बेहतरीन राजा में गिनती आते हैं भारतीय इतिहास में। और क्षेत्रीय राजाओं की अगर बात करें, जो छोटे छोटे क्षेत्रीय राजा थे उसमें चौहानों का था, राठौरों यानी कि गढ़वालों का था, चालुक्यों का था, चंदेलों का था, ये छोटे छोटे राज्य थे, या फिर उत्तर पश्चिम में जो समय के इस्लामी कुछ राज्य भी थे। तो ये सारे राज्य उस समय एग्जिस्ट करते थे, मौजूद थे, लेकिन उस सब में सबसे शक्तिशाली पृथ्वीराज चौहान यानी कि चौहान डायनेस्टी था, जो अजमेर से निकल करके और दिल्ली पे, यानी पहला ऐसा राजवंश है जिसने दिल्ली के सत्ता पे कब्जा किया। इससे पहले किसी राजवंश ने दिल्ली के सत्ता को इतना इम्पोर्टेंट नहीं समझा या इतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया जितना कि पृथ्वीराज चौहान के समय में दिल्ली की सत्ता का इम्पोर्टेंस आया। और फिर दिल्ली और दिल्ली पे कब्जा करने वाले इस देश में एक इम्पोर्टेंट शासक कहलाए, इसलिए पृथ्वीराज चौहान का इतना ज़्यादा नाम है कि क्योंकि इन्होंने दिल्ली पे कब्जा किया था। ये अपने आप में बड़ी बात है। इतिहासकार जब कुछ चीज़ें लिखते हैं तो उसके मन में बैठ करके देखना पड़ता है कि वो कहना क्या चाहते हैं, क्यों पृथ्वीराज चौहान महान है, किस लिए पृथ्वी बहुत लंबे समय तक शासन नहीं किया है ना, कुछ ऐसा बड़ा सा काम नहीं कर दिया, कुछ बड़ा सा मोन्यूमेंट्स नहीं बना दिया जिसको लेकर के बहुत नाम, इसलिए क्योंकि इसने दिल्ली को जीता और दिल्ली के गद्दी पे बैठ के मजबूती से शासन किया। ये उस समय का क्षेत्रीय राजा था जिसमें इतनी दम थी और वाकई में बहुत बहादुर इंसान, बहुत ये इनकी किंवदंतियाँ हैं, पृथ्वीराज चौहान की कहानियाँ हैं, किंवदंतियाँ हैं, लोगों के मनों में घरों में बैठा हुआ है। बनना है तो पृथ्वीराज चौहान के जैसा बनना है, राणा प्रताप के जैसा बनना है। ये दो ऐसे राजपूतों के राजा हैं जिनको लेकर के घर घर में कहानियाँ चलती हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ये पृथ्वीराज चौहान है, दिल्ली पे कब्जा करे बैठे हैं और मोहम्मद गोरी का आक्रमण होता है। तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे यानी कि 1191 पृथ्वीराज चौहान, ठीक है, 1191, और इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान इनको हरा देता है और हराने के बाद इनको छोड़ भी देता है। ऐसा माना जा, कहा जाता है कि इनको छोड़ देता है और ये सच भी है कि हार जाते हैं लेकिन पृथ्वीराज चौहान इनको छोड़ देता है।
और भी इसमें बहुत सारी बातें हैं, लेकिन उतनी सारी बातें हम करेंगे यहाँ पे नहीं, जितना ही करता हूँ उतना ही बहुत हो जाता है, ठीक है। उसके बाद फिर से तराइन की दूसरी लड़ाई होती है ग्यारह सौ बिरानवे में पृथ्वीराज चौहान के साथ फिर दोबारा। इस बार पृथ्वीराज चौहान हार जाते हैं। हालांकि उस समय पृथ्वीराज चौहान अपने आसपास के छातियों साथियों से, यानी कि आसपास के जो क्षेत्रीय राजा थे उनसे मदद मांगते हैं, लेकिन उनको कोई मदद नहीं मिलता है और ये इस बार हरा देते हैं और ये हार जाते हैं। अब अब यहाँ पे पृथ्वीराज चौहान के बारे में कुछ बात बताएंगे। ये हार जाते हैं और या ये जो तराइन का द्वितीय युद्ध है, मैं आपको बताऊं कि अगर इसको ऐसे लिखता हूं मैं, सेकेंड वॉर ऑफ तराइन, ठीक है, सेकेंड वार यानी कि ग्यारह सौ जो बिरानवे में the most most important war है, most important war of Indian history. आप बोलेंगे सर आप हिस्ट्री ही लिख दिए, मैं मध्यकालीन भारत में यहाँ पे लिख सकता था, लेकिन मैंने इंडियन हिस्ट्री ही ऐसा करके लिख दिया। जानते हैं क्यों? क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट ऑफ एस्टैब्लिशमेंट ऑफ इस्लामिक इस्लामिक क्या साम्राज्य या इस्लामिक पूरा का पूरा एज, ठीक है, यहाँ से इस भारत में इस्लामिक एज की शुरुआत हो जाती है। क्योंकि इससे पहले जो भी राजा थे वो सिंध के आसपास के राजा क्षेत्रों में आ, हमला करते थे, वहीं पर था और उनका बड़ा बहुत प्रभाव नहीं था भारत में, बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं था। लेकिन जब मोहम्मद गोरी पृथ्वीराज चौहान को हराते हैं ग्यारह सौ बिरानवे में तराइन के दूसरे युद्ध में, और वो युद्ध भारतीय इतिहास का सबसे इंपॉर्टेंट युद्ध है, क्योंकि उसके बाद यहाँ पे एक इस्लामीकरण शुरू हो जाता है और फिर भारत का कोई भी राजा, कोई भी ऐसा राजा नहीं होता है जो दिल्ली को फिर से एक बार अपने हाथ में ले सके और पूरे भारत में पृथ्वीराज चौहान जैसा कुछ बात कर सके, या फिर पूरे भारत में इस्लामीकरण को एक बार फिर से खदेड़ करके और कुछ बेहतर कर सके, ऐसा कोई राजा नहीं हुआ। तो फिर इसके बाद इस्लाम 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 शुरू हो जाता है और ये इस्लामीकरण काफ़ी दिनों तक चलता है, यानी कि जो एक सत्ता का केंद्र बिंदु होता है वो एक धर्म के हिसाब से भारत में चलना शुरू हो जाता है। पहले भी धर्म के हिसाब से था, ऐसा नहीं है जो सनातन धर्म के मानने वाले राजा थे वो अपने धर्मों के हिसाब से काम करते थे, लेकिन यहाँ पे सत्ता एक ऐसे केंद्र बिंदु के पास चला जाता है जिनसे कोई ज़्यादा रूबरू नहीं है यहाँ के स्थानीय लोगों में। तो जो बाहरी लोग आए और वो एक अलग तरीके के कल्चर लेके आए, तो जो क्लैश ऑफ कल्चर है वो बहुत रहा और कहीं ना कहीं आज तक हमारे भारतीय समाज में क्लैश ऑफ कल्चर है। और इस बात को मैं इग्नोर नहीं करूंगा और मैं बड़ा खरा पक्का तरीके से बात को एक्सेप्ट भी करूंगा कि आज भी क्लैश ऑफ कल्चर है, ठीक है। लेकिन फिर भी आज तो बहुत, मतलब चीज़ें तो बहुत ज़्यादा आसान हो गई है, हज़ार वर्ष हो गए ना, ग्यारह सौ इक्यानवे से बिरानवे से लेकर के आप दो हज़ार इक्कीस चल रहे हैं, तो आप समझ रहे हैं ना तो जब हज़ार वर्ष हो रहे हैं तो लगभग हज़ार वर्ष, तो चीज़ें बहुत ज़्यादा बदल गई हैं। लेकिन उस समय आप सोचिए कि क्या स्थिति रही होगी, किस तरीके से कल्चर का एक पूरा का पूरा व्यवस्था, और फिर राजा और उसके अंदर का जो प्रजा है वो राजा क्या नियम बनाएगा, उसका क्या सोच है, किस बैकग्राउंड से आया है, उसकी परवरिश कैसे हुई है, और यहाँ का बैकग्राउंड क्या है, यहाँ का समाज कैसा है, जो नियम बनाएगा यहाँ के समाज कितना एक्सेप्ट कर पाएगा, उसके लिए क्या बर्बरता होगी। तो ये सब कुछ देखा है भारतीय इतिहास ने, सब कुछ देखा है यहाँ के लोगों ने, सब कुछ समझा है यहाँ के लोगों ने, यहाँ के इतिहासकारों ने, और उन्होंने इसको अपने किताबों में जगह दी है। इस बात को समझिएगा। तो जगह अगर किसी चीज़ का पाया गया है तो उसके पीछे की चीज़ों को समझिए, समाज, कल्चर, धर्म और व्यवस्था से यानी राजनीति से चीज़ों को उस उस नज़रिए से, उस चश्मे से जब समझना शुरू करेंगे तो इतिहास आपको बहुत प्यारा सब्जेक्ट लगने लगेगा और आपको लगेगा कि वाकई में बहुत बढ़िया सब्जेक्ट है। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो हम लोग क्या बात कर रहे थे कि ग्यारह सौ बिरानवे का जो तराइन का द्वितीय युद्ध था वो भारतीय इतिहास का सबसे इंपॉर्टेंट युद्धों में से एक माना गया, भारतीय इतिहास का सबसे इंपॉर्टेंट युद्धों में से एक, ठीक है। और यहाँ पे इसके बाद भारत में मुस्लिम साम्राज्य के संस्थापक बन गए, the founder of Muslim empire, कहाँ, कौन, गोरी, ठीक है। क्योंकि गोरी के बाद आप तुरंत जानते हैं कि उनका जो एक गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, वो ऐबक डायनेस्टी की स्थापना करता है, लाहौर और से शासन करता है, दिल्ली भी उसका एक क्षेत्र है, और फिर वहाँ से चीज़ें आगे बढ़ना शुरू होती है, वहाँ तक हम आएंगे। जरा पृथ्वीराज चौहान के बारे में थोड़ा सा बात कर ले, आगे भी हम कुछ बात करेंगे। पृथ्वीराज चौहान, ये पृथ्वीराज चौहान तृतीय थे। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे तो ये तृतीय थे, है ना, पृथ्वी पृथ्वीराज तृतीय थे, यानी कि मूल रूप से दो और थे। मूल रूप से राजस्थान के अजमेर के क्षेत्र के रहने वाले थे, अजमेर के क्षेत्र के मूल रूप से रहने वाले थे। अपनी राजधानी उन्होंने दिल्ली बनाया था। इनके दरबारी कवि का नाम है चंद्रबरदाई, चंद्रबरदाई इनके दरबारी कवि का नाम है। और उस समय रासो साहित्य बहुत फेमस था। रासो साहित्य मतलब राजा के लिए जो लिखा गया पूरा का पूरा साहित्य होता था, जिसमें वीरता का पूरा का पूरा वर्णन होता था। वीरता कि हमारा राजा ऐसा वीर है, हमारा राजा ये है, हमारा राजा वो है। तो इस चंद्रबरदाई ने एक रासो साहित्य लिखा था और उस रासो साहित्य का नाम था, कुछ बातें लिखते चलिएगा, पृथ्वीराज रासो। पृथ्वीराज रासो, ये रासो साहित्य लिखा था किसने, चंद्रबरदाई ने। और जब यूपीएससी अगर आप हिंदी मीडियम से, हिंदी हिंदी मीडियम नहीं, हिंदी लिटरेचर को लेकर के अगर आप पढ़ना शुरू करेंगे तो आपको ये पृथ्वीराज रासो पढ़ना पड़ेगा। उसमें रासो साहित्य में पृथ्वीराज रासो है, जिसमें चंद्रबरदाई पूरी कहानी बताते पृथ्वीराज की बहादुरी के बारे में। ये शब्द भेदी बांध जानते थे, यानी कि सुने और फिर वहाँ पे तीर मार दिए, मतलब आंख बंद करके, ठीक है। शब्दभेदी बांध पृथ्वीराज चौहान से पहले राजा दशरथ जानते थे, जो कि आप जानते हैं कि श्रवण कुमार को मारे थे सिर्फ अंदाज़ा लगा करके, सुन करके कि उनको लगा कि कोई भेड़िया या कोई शिकारी जो है ना पानी पी रहा है और शिकार के लिए निकले थे। कौन? राजा रा, राजा रामचंद्र जी के पिताजी यानी कि राजा दशरथ। तो वो शब्दभेदी बाण जानते थे या फिर ये पृथ्वीराज चौहान शब्दभेदी बाण जानते थे? ये इन्हीं दोनों के बारे में मैं सुना हूँ, और कोई होंगे तो आ, मुझे नहीं पता, आप कमेंट कर दीजिए कि और कोई तीसरा है क्या। तो ये बात ध्यान रखिएगा कि ये शब्दभेदी बाण जानते थे। पृथ्वीराज चौहान के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। चंद्रबरदाई, और इन्होंने संयोगिता से शादी किया था। शादी किससे किया था? संयोगिता, संयोगिता से भगा करके शादी किया था। मैं और भी बात बताऊंगा इनके बारे में, जब पॉइंट आएगा तो फिर इसको दोहराऊंगा। संयोगिता से भगा के शादी किए थे और संयोगिता गहड़वाल वंश की थी, गहड़वाल वंश की राजकुमारी थी और इनके पिता का नाम था आ, <clears throat> क्या बोलते हैं, जयचंद, है ना, जयचंद्र, जयचंद्र इनके पिता का नाम था। अब लोग जयचंद को गद्दार के रूप में जानते हैं, जयचंद, अरे देश के जयचंद है, इसको इनको एक गद्दार के रूप में माना जाता है। क्यों? क्योंकि जब पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी का यानी लड़ाई हो रहा था तो इन्होंने जयचंद से मदद मांगा था, जयचंद ने मदद नहीं किया था और इनको गद्दार मानते। अरे कैसे तुम इतिहासकार और फिर लोग, मैं अपनी नज़र से देखो, अपने नज़रिए से समझो, किसी की बेटी को तुम उठा के मंडप से ले आए हो या किसी की बेटी को तुम किडनैप कर रहे हो और फिर आशा क्या रखते हो कि वो तुमको मदद भी करे? कैसे मदद कर देगा यार? मतलब तुम करोगे, सोचो तुम करोगे किसी को मदद जब तुम्हारे साथ अगर कोई घटना हो तो? नहीं करोगे ना, अंदर से खून खोलेगा ना, अंदर से गुस्सा आएगा। तो अब अगर वो राजा और जयचंद है, इनके पास ताकत है, महान विशाल सैनिक है इस इस गहड़वाल वंश के पास। कहते हैं कि अगर गहड़वाल वंश अपनी सैनिक इनको देते तो वो गोरी को एक बार नहीं अट्ठारह बार हराते, ऐसा माना जाता है। पृथ्वीराज चौहान अट्ठारह बार हराते, इतना विशाल सैनिक जयचंद के पास था। लेकिन वो क्यों देगा, वो क्यों देगा? आप उसकी बेटी को उठा के ले जाकर के शादी कर लिए हैं तो ये तो दुश्मन है ना, और तो ये चाहेगा कि ये किसके साथ क्या हो जाए, ये तो मर जाए, ये तो कुछ भी हो जाए। मतलब इसका मनोदशा आप समझिए कि इसकी बेटी को किडनैप करके ले गया है और फिर उसी को हमको मदद करना है जो हमारा किडनैपर है। अब आप मनोदशा से समझ लीजिए और फिर आप इसको जो है ना गद्दार कहना शायद शायद मेरे नज़र से छोड़ दे, लेकिन आ, मैं यहाँ पे आपके ऊपर फैसला छोड़ता हूँ। मैं मैं फैसला करने वाला कोई नहीं होता हूँ। मैंने जो फैक्ट था वो मैंने आप तक पहुँचा दिया। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करते हैं दिल्ली सल्तनत के बारे में, यानी कि अब हम लोग बात करेंगे दिल्ली सल्तनत, ठीक है। यहाँ पे लिखा है मैंने दिल्ली सल्तनत, हिंदी इंग्लिश दोनों में है, ठीक है। दिल्ली सल्तनत के बारे में बात करते हैं, देखते हैं कि दिल्ली सल्तनत पे सबसे पहले तो एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ पे यही बन जाता है जो सामने में लिखा हुआ है कि किन किन राजवंशों ने शासन किया दिल्ली सल्तनत में। सबसे पहले तो एग्जाम का क्वेश्चन यही बन जाता है। तो जब एग्जाम का क्वेश्चन यही बन जाता है तो इसी के बारे में सबसे पहले बात कर ले। तो दिल्ली सल्तनत पे शासन करते हैं Gulam Vansh, Khilji Vansh, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश।
कौन कौन? Gulam Vansh, Khilji Vansh, तुगलक, सैयद, लोदी। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि गुलाम, अब सबके संस्थापक और सबका टाइम पीरियड वगैरह सब लिखा हुआ है, सब बताते चलेंगे बड़े आराम से, बड़े इत्मीनान से हम बात कर रहे हैं। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा कि जब गोरी यानी कि मोहम्मद गोरी की मृत्यु होती है 1206 ईस्वी में, 1206 में 1206 में गोरी की मृत्यु हो जाती है। गोरी की मृत्यु हो जाती है, कहते हैं कि उसी का कोई उसको मार दिया था। तो कोई बात नहीं, ये तो आम बात है ना कि राजा को मार करके और जो सामंत है या फिर जो मंत्री है या फिर जो राजा के करीबी है वो अभी उनका भी इच्छा है कि हम भी राजा बने, तो राजा को मार देगा तो राजा बन जाएगा, सिंपल है। उस समय तो राजा का रिप्लेसमेंट है, प्रजा को थोड़ी रिप्लेस करना, राजा रिप्लेस, बस बात खत्म। तो यहाँ पे गोरी जो है ना, अच्छा अपनी मृत्यु से पहले लेकिन भारत के साम्राज्यों को तीन भागों में बांट देता है। ठीक है, तीन भागों में बांट देता है, यलदौज, कुबाचा और गो येबक। यलदौज, कुबाचा और येबक, ये तीनों गुलामों में बांट देता है अपने क्षेत्र को। ठीक है, यानी कि अब यहाँ पे बाद में चल करके येबक के साथ यलदौज और कुबाचा की लड़ाई होती है, वो बाद की बात है, पहले तो हम यहाँ देख ले। तो यहाँ पे जब होती है, ठीक है, तो 1206 में गोरी के मृत्यु के बाद भारत में जो चीज़ें रेगुलेट होती है वो कुछ इस तरीके से होती है कि ये तीन भागों में बांट देते हैं अपने क्षेत्र को, तीन और इनके जो गुलाम होते हैं यलदौज, कुबाचा और एबक। फिर एबक क्या करते हैं, एबक करते हैं क्या, दिल्ली में अब एक वंश की स्थापना करते हैं जिसका नाम है Gulam Vansh, एबक। हम आगे अभी उसको भी देखेंगे। उनकी स्थापना करते हैं कौन सा वंश, Gulam Vansh, और उसके संस्थापक हो जाते हैं। और फिर यहीं से दिल्ली सल्तनत भी, तो दिल्ली सल्तनत नाम तो इतिहासकारों ने दिया है, मेरी बात समझिए, सल्तनत नाम तो इतिहासकारों ने दिया है, शासन तो वंश कर रहा था ना, तो वहां पर जो शासक हो वो तो अपने वंश को जानेगा। ठीक है, फिर इतिहासकारों ने देखा कि पूरा का पूरा एक कहानी चल रहा है सुल्तानों का और गुलामों का और इसका, तो उसके हिसाब से चीज़ों को उन्होंने रेगुलेट करना शुरू कर दिया। फिर दिल्ली सल्तनत का एक पूरा पूरा टॉपिक्स नजर आया। Gulam Vansh, Gulam Vansh को मामलूक वंश भी कहा जाता है, मामलूक वंश, मामलूक वंश भी कहा जाता है Gulam Vansh का। और ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आया है कि Gulam Vansh को मामलूक वंश भी कहा जाता है। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन है कि इसी अरेंज ऑर्डर में बैठा दिया आपको, या फिर आपसे क्वेश्चन पूछ दिया कि तुगलक वंश के बाद कौन से वंश ने दिल्ली सल्तनत पर शासन किया, तो खिलजी भी ऑप्शन में रहेगा और सैयद भी ऑप्शन में रहेगा, लोदी भी ऑप्शन में रहेगा। अगर आप नहीं जानते हैं तो आप खिलजी टिक कर देंगे, लेकिन इसको याद रखना बड़ा आसान है। गुलामों के बाद खिलजी, गुलामों का दौर खत्म होता है तो खिलजी यानी कि अलाउद्दीन खिलजी आते हैं, जो कि गुलाम नहीं है, अपने आप को सर्वशक्तिमान मानता है। तो गुलामों के बाद खिलजी, और खिलजी के रास्ते पे तुगलक, खिलजी के रास्ते यानी कि अलाउद्दीन खिलजी जो काम करना चाहता है वही काम कहीं ना कहीं मोहम्मद बिन तुगलक करना चाहता है, लेकिन वो सफल नहीं हो पाता है। तो तिल खिलजी के रास्ते पे तुगलक।
तुगलक के बाद सैयद, सैयदों का कोई वैल्यू नहीं है, तुगलक सब कुछ खराब करके गया तो सैयद कहाँ से बनाया, उसका कोई वैल्यू नहीं है। लोदी ने आकर के कुछ काम किया, सिकंदर लोदी इंपॉर्टेंट है, आगरा शहर का निर्माण किया, तो लोदियों ने कुछ काम किया। तो लो गुलाम को याद रखेंगे पहले में, जो कि ऐसे भी आपको याद हो जाएगा। लोदी आप लास्ट में याद रखेंगे, कैसे याद होगा, क्योंकि पानीपत का प्रथम लड़ाई इब्राहिम लोदी और बाबर के समय हुआ था, तो लोदी आपका लास्ट डायनेस्टी है, तो ऐसे समझ लीजिए। याद करने के तरीके बता रहा हूँ कि पहले आप दिल्ली को रख ले, गुलाम को रख ले, दूसरे लास्ट में लोदी को रख ले, और जो बीच में खिलजी तुगलक सैयद है उसको सजाना बड़ा आसान है, खिलजी के बाद तुगलक, खिलजी के बाद तुगलक, बस हो गया, बात खत्म। और इसको फिर कोई लोग जो है ना अलग अलग तरीके से पूरा बनाते हैं कीवर्ड्स और शॉर्टकट, और उसको याद रखते हैं। तो शॉर्टकट कीवर्ड मैंने कभी जीवन में बनाया नहीं, कभी कभी इसी तरीके से अपने मन में बना के खुद के लिए याद करके खुद के लिए रख लेता हूँ, लोगों तक नहीं पहुँचाता हूँ, क्योंकि शॉर्टकट आपका हमारा काम नहीं आएगा, आपका बनाया गया शॉर्टकट आप ही को काम आएगा, दूसरा बना के दे देगा तो फिर वो कन्फ्यूजन ज़्यादा होता है, क्योंकि अभी आपको नहीं लग रहा हो कन्फ्यूजन नहीं होता है, जब आप जैसे जैसे पढ़ना शुरू कीजिएगा और नई नई चीज़ें मिलते चले जाएगा तो वो शॉर्टकट आपको कन्फ्यूजन करना शुरू कर देगा, ठीक है। चलिए, तो गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट यहाँ पे अब चलते हैं हम लोग सल्तनत काल में द स्लेव डायनेस्टी यानी कि Gulam Vansh. कुतुबुद्दीन ऐबक जैसा कि मैंने बताया संस्थापक है कुतुबुद्दीन ऐबक। होता यह है कि एलदौज और कुबाचा और कुतुबुद्दीन ऐबक यानी ऐबक तीनों में आपस में लड़ाई होती है और फाइनली इस तीनों के लड़ाई में जो जीत होती है और जो मजबूती से निकल के आते हैं वो ऐबक आता है। ये कुतुबुद्दीन ऐबक जो है ना गोरी का गुलाम था, गोरी का क्या था, गुलाम था, इसको बाजार से खरीदा गया था, ठीक है। तो ये गुलाम था और इसलिए इस वंश को Gulam Vansh इसलिए कहा गया क्योंकि इसके बाद जितने भी आप देखते हैं शासक मोस्टली गुलाम है, इंपॉर्टेंट खास करके जैसे ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन, ये सारे क्या है, गुलाम है, तो इसलिए इसको Gulam Vansh कह दिया गया। नाम समझ लीजिए, लेकिन दूसरा नाम मैंने आपको बताया कि इसे मामलूक वंश भी कहते हैं, मामलूक वंश भी कहते हैं, जो कि एग्जाम का क्वेश्चन है, ये बात मैंने आपको बताया, ठीक है। संस्थापक कौन है, ऐबक। अब ऐबक के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं, उसके बारे में कुछ कुछ चीजें हम कर लेंगे, उसके निर्माण कार्य को देख लेते हैं। सबसे पहले कुतुबुद्दीन ऐबक ने Gulam Vansh की स्थापना किया। राजधानी कहाँ रखा, लाहौर, दिल्ली नहीं रखा, लाहौर राजधानी रखा और लाहौर से शासन करना शुरू किया, लाहौर से अपनी व्यवस्था को चलाना शुरू किया काफी दिनों तक। दिल्ली जो राजधानी को शिफ्ट करता है वो इल्तुतमिश करता है। याद रखिएगा पॉइंट को, मैं राजधानियों की परिवर्तन को भी आपको बताते हुए चलता हूं क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम में बन जाते हैं। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने लाहौर को अपना क्या बनाया, राजधानी बनाया, ठीक है। गोरी का गुलाम था, ये बात मैंने आपको बता दिया, ठीक है। एग्जाम का क्वेश्चन क्या है, ये है बीबीआई की, इसे लाख बख्श कहा जाता था। किस लिए लाख बख्श कहा जाता था? क्योंकि ये दान बहुत करता था, दानी था, दानी था, दानी। जैसे हमारे यहाँ दान वीर कर्ण कहलाता है, उसी तरीके से ये दानी था, लाख बख्श कहे जाते थे इसे, लाख बख्श, ठीक है ना। चलो ठीक है, ये ऐबक है। ऐबक का टाइम पीरियड बड़ा छोटा रहा, बहुत छोटा रहा, 1206 से 1210।
ऐसा नहीं कि 1206 में इसने जन्म लिया, जैसे ये सुल्तान बना 1206 में और 1210 में इसकी मृत्यु हो गई। अच्छा, इसका मृत्यु कैसे हुआ वो देखो। तो चूंकि ऐबक तो बड़ा बहादुर सेनापति था, तो छुट्टियों के दिन क्या था कि वो घोड़े से घोड़ा से चौगान खेल रहा था, पोलो खेल रहा था। चौगान जिसको बोलते हैं पोलो, जानते हैं ना, घोड़ा वाला जो ऐसे डंडा से स्टिक से मारते हैं पोलो। पोलो खेल रहा था, घोड़ा से गिर गया, मर गया। अब घोड़ा से तो वो पहले भी कई बार गिरा होगा, है ना, ऐसा तो नहीं है कि घोड़ा से एक ही पहली बार गिरा है, तो ये संयोग है गिर के मर गया। या फिर ऐसा है कि आ, उस दिन छुट्टी का दिन रहा होगा घोड़ा का, बोला कि नहीं आज हम पोलो खेलेंगे, घोड़ा गुस्सा गया होगा कि तुम हमको छुट्टी कभी देता ही नहीं है, तो गिर गया होगा, तो दो चार लात मार दिया होगा, उल्टा सीधा जगह लग गया होगा तो निपट लिया, तो घोड़ा से गिर करके ये मर गया, ठीक है, चौगान खेलते हुए। इसमें घोड़ा का बड़ा योगदान है, अच्छा हुआ, आ, लोग निपटते रहे, नए नए लोग आते रहे तो नए नए राजाओं को पढ़ने का मौका मिलता, तो ये निपट लिए, ठीक है भाई साहब। 1210 में निपट लिए चौगान खेलते हुए, ये भाई साहब इनका काम हो गया कुतुबुद्दीन ऐबक का। और इन्होंने कुछ काम जो शुरू किया था वो अधूरा रह गया। अक्सर ऐसा होता है जब काम शुरू करते हैं तो कुछ अधूरा रह जाता है और आप निपट लेते हैं। आपको नहीं कह रहा हूँ मैं, इस इनको कह रहा हूँ, ये निपट लेते हैं तो फिर इनके आने वाले लोग इनके काम को पूरा करता है। अच्छा, आने वाला लोग आपको मानता है तभी आपको पूरा करेगा ना। अगर आप मानता है कि अच्छा हुआ निपट लिया तो काम को भी अधूरा छोड़ देगा। जैसे अलाउद्दीन खिलजी के साथ हुआ, अलाउद्दीन खिलजी ने अलाई मीनार बनवाना शुरू किया, वो निपट लिया, अलाई मीनार आज तक अधूरा है, वो भी मैं तुमको दिखाऊंगा। उसके आने वाला उसका कोई वैल्यू नहीं किया तो आज तक अधूरा है। लेकिन इसने जो कुतुब मीनार का काम शुरू किया वो इसके निपटने के बाद इल्तुतमिश ने इसने पूरा किया। लेकिन जब क्वेश्चन पूछा जाता है कि कुतुब मीनार किसने बनवाया तो एग्जाम का आंसर होता है कुतुबुद्दीन ऐबक। किसके नाम पे कुतुब मीनार बनाया गया तो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पे कुतुब मीनार बनाया गया, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। अब ध्यान रखिएगा, कुतुब मीनार कुतुबुद्दीन ने बनवाया कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के याद में। तो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी कौन थे? तो एक सूफी संत थे, उनके याद में बनवाया गया यह कुतुब कुतुब मीनार। कुतुब मीनार को पूरा किसने करवाया? इल्तुतमिश। ये सारी बातें आगे भी आपको मिलेंगी, यहाँ पर भी मैं बता रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में आ जाए। इन्होंने कुबत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण करवाया दिल्ली में। कहते हैं कि ये शायद आ, किसी शासक के द्वारा बनवाया गया एक पहला मस्जिद, ऐसा मानते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता है। लेकिन चलो ठीक है, कुबत उल इस्लाम मस्जिद दिल्ली में है, ये कुतुब मीनार के परिसर में ही है कुबत उल इस्लाम मस्जिद। और ढाई दिन का झोपड़ा ये भी मस्जिद है, अजमेर में है। यहाँ से क्वेश्चन ही पूछ लिया था कि ये क्या है, ये बड़ा क्वेश्चन एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। मेरा एक साथी दिल्ली में, हम लोग साथ में थे, तो एक साथी थे, अभी भी होंगे, कहीं ना कहीं होंगे, स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, ठीक है। तो वो जब एग्ज़ाम में क्वेश्चन आया था तो उन्होंने कहा कि अरे भाई इसके बारे में बताओ कि क्या टिक किए हो, कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा क्या है। तो मैंने कहा कि मैंने तो मस्जिद टिक किया है, क्योंकि ये मस्जिद ही था, मस्जिद।
ठीक है। और उन्होंने ऑप्शन में मस्जिद और मंदिर भी था, तो उन्होंने मंदिर टिक करके आए और गलती से टिक हो गया होगा, लेकिन मुझे याद है मेरे जहन में, तो मैं आपको सुना रहा हूँ, गलती से टिक हो, क्योंकि उनके होशियारी पे मुझे कोई शक नहीं है, मैं कई इतने बार भी वो इन्होंने एग्जाम क्वालिफाई किया है, ठीक है। तो मंदिर उन्होंने टिक करके आ गए थे। तो ध्यान रखिएगा कि ये मस्जिद है, अजमेर में है, कई बार क्वेश्चन एग्जाम में आया है, आगे भी आ जाएगा। ढाई दिन का झोपड़ा कहाँ है? अजमेर में, और क्या है ये? मस्जिद है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे आपको कुछ देखेगा। यह है आपका कुतुबुद्दीन ऐबक, जो घोड़ा से गिर के मर गया था। इसके आंखों को देखने से लगता है कि तुम गिर के मरने वाले हो, ठीक है। घोड़ा से गिरा था, घोड़ा से, ठीक है, ऐबक है। यह है कुतुब मीनार, और कुतुब मीनार में यह है आपका अलाई दरवाज़ा, जो आगे हम पढ़ेंगे अलाउद्दीन खिलजी में, ठीक है। और यहीं पे है आपका कुबत उल इस्लाम मस्जिद, जो यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, ये ये यहाँ है ना, देखो यहाँ पे है ना, ऐसा ही कुछ आपको यहाँ पे दिख गया, ये देखो दिख रहा है, ठीक है। मैं दूसरे कलर से कर दूँ क्या, जो कलर दिखे, दिख रहा है ना, ये है आपका, यही है। तो ये कुबत इस्लाम मस्जिद है। और इसी कुतुब मीनार के परिसर में आपको लौह स्तंभ भी है। लौह स्तंभ, कौन सा लौह स्तंभ है बेटा? वो लौह स्तंभ है जो कि चंद्रगुप्त प्रथम ने बनवाया, द्वितीय ने बनवाया था गुप्ता डायनेस्टी के। तो लौह स्तंभ है, यहाँ पे आपको कुतुब मीनार, यहाँ पे अलाई दरवाजा, यहाँ पे आपको कुबत उल इस्लाम मस्जिद, और यहीं पे आपको इल्तुतमिश का मकबरा भी दिखेगा, इल्तुतमिश का मकबरा। तो तीन चार पॉइंट यहीं पे आपको दिख जाएगा। और इस पूरे को कहते हैं कुतुब परिसर, और इस नाम से मेट्रो स्टेशन भी है, याद रखिएगा, दिल्ली में। तो ये ढाई दिन का झोपड़ा है, ठीक है। और ये कुबत उल इस्लाम मस्जिद है। इसी कुबत उल इस्लाम मस्जिद में घूमते हुए एक जगह पट्टी लिखा हुआ है, और उस पट्टी पे भाषाओं में लिखा हुआ है चंद्र नाम, कुछ कुछ लिखा हुआ है उसमें चंद्र नाम लिखा हुआ है। और ये चंद्र कहीं ना कहीं वही है चंद्रगुप्त द्वितीय, जो कि लौह स्तंभ का स्थापना की करवाया था। और वो लौह स्तंभ आज तक वही है, उसमें कहीं कोई जंग भी नहीं लगा है। सत्रह सोलह सत्रह सौ साल हो गए, लगभग सोलह सौ साल, ठीक है। कुतुब मीनार की मरम्मत की जरूरत पड़ती है, उसका क्या मरम्मत करोगे? तुमको उसके टेक्नोलॉजी के बराबर का टेक्नोलॉजी तुम्हारे पास नहीं है। तुम लोहा बनाते हो, सड़ जाते हो। सबसे मज़ेदार बात जानते हो क्या है? मज़ेदार बात बताते हैं आपको। यह है लौह स्तंभ, मज़ेदार बात समझिए, यह है लौह स्तंभ, ठीक है, यह है लौह स्तंभ, और इसके चारों तरफ लोहे से फेंसिंग कर दिया है गवर्नमेंट ने, ताकि इसके अंदर कोई ना जाए और इसको छुए कोई नहीं। लोहे से फेंसिंग करना समझते हैं, चारों तरफ से घेर दिया है। और यह है लौह स्तंभ, ठीक है, पक्का। ये खराब नहीं हुआ है चौदह सौ साल से, ये दो तीन बार बदला जा चुका है, खराब हो के सर सर के। अभी आप देखें जाइएगा तो नीचे में सरा हुआ आपको दिखेगा। चलिए ठीक है, तो आप टेक्नोलॉजी समझ सकते हैं। ये भी लोहा का है, ये भी लोहा का है, चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये सब देख लिया आप लोगों ने तस्वीर। अगला शासक है शमसुद्दीन इल्तुतमिश। इल्तुतमिश के नाम से जानते हैं, सिंपली इल्तुतमिश से। 1211 से 1236 का टाइम पीरियड है। इल्तुतमिश कौन था? तो दामाद था, ऐबक का गुलाम था और दामाद भी था। क्या था? दामाद भी, दामाद था, यानी कि ऐबक की बेटी से इल्तुतमिश ने शादी किया था। तो इल्तुतमिश के मृत्यु के बाद, सॉरी ऐबक के मृत्यु के बाद इल्तुतमिश शासक बनता है। दरअसल बीच में एक दो लोग शासक बनते हैं, जो ऐबक का बेटा होता है वो किसी काम का नहीं है, किसी काम का नहीं, सब के सब भंखर है, ऐसे ही बस होता है चांदी के चम्मच लेके पैदा होने वाला सब है कि बस कोई काम का नहीं है। नाम ले सकता हूँ किसी का, लेकिन छोड़ दीजिए। तो उस, उन, उनके बारे में पढ़ना नहीं है तो उनका नाम भी नहीं लिखना है, ठीक है। तो इल्तुतमिश इंपॉर्टेंट है, इल्तुतमिश, ठीक है, इल्तुतमिश इंपॉर्टेंट है। कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था और दामाद भी था। वो यहाँ पे आते हैं दिल्ली में, वो और रिप्लेस करते हैं ऐबक के बेटा को, और फिर वहाँ पे सत्ता संभाल लेते हैं। तो सत्ता संभालते हैं, इनको वास्तविक संस्थापक कहा जाता है दिल्ली सल्तनत का। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि संस्थापक कौन है तो कुतुबुद्दीन ऐबक है, लेकिन वास्तविक संस्थापक पूछे तो आपको इल्तुतमिश टिक करना होगा, दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक है। देखिए, इसने कुतुब मीनार के काम को पूरा करवाया, जैसा कि हमने आपको पहले कहा था कि कुतुब मीनार के काम को पूरा करवाया। ये बात मैंने आपको नहीं बताया, लिखा कि किसके याद में है कुतुब मीनार, तो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, मैं लिख देता हूँ कुतुबुद्दीन, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, बख्तियार काकी के याद में। काकी का मतलब ये नहीं कि कोई फीमेल है, ये नहीं, ये मेल है, ठीक है। उनके याद में ये बनाया गया था पूरा का पूरा कुतुब मीनार, ठीक है ना। चलिए, ये बात हमने बहुत सारी बातें बताई, उसको लिखते हुए चलिएगा, ठीक है। कुतुब मीनार का नाम काम इन्होंने पूरा करवाया। अब वहां से चलते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो इनके पास जो एग्जाम का क्वेश्चन है वो बहुत सारा है, ठीक है, इल्तुतमिश में। और इल्तुतमिश पूरे दिल्ली सल्तनत में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाने वाला राजा है, ये भी बात याद रखिएगा, क्योंकि ये रजिया सुल्तान का बाप है, ये भी बात याद रखिए। चलिए, तो इल्तुतमिश दिल अपनी राजधानी लाहौर से दिल्ली शिफ्ट करता है। ये पहला शिफ्ट है राजधानी का, याद रखिएगा कि पहले राजधानी कहाँ हुआ करता था, लाहौर, अब कहाँ है, दिल्ली। तो राजधानी को लाहौर से दिल्ली ले आया, यानी कि लाहौर से दिल्ली ले आया राजधानी। किसने लाया? इल्तुतमिश ने लाया। याद रखिएगा, क्वेश्चन एग्जाम का कितने बार बना है, ये बात समझ लीजिएगा। अगला क्या है कि इल्तुतमिश, अच्छा यहाँ पे ध्यान रखिएगा, चूंकि इल्तुतमिश तो कोई राजा महाराजा के दौर से था नहीं, यानी उस उस खानदान से। हाँ, उसने जरूर बेटी से शादी किया था ऐबक का, लेकिन फिर भी वो दामाद था, सीधे उसके वंश का नहीं था। तो कहीं ना कहीं इल्तुतमिश को अपनी सुरक्षा चाहिए और अपनी सुदृढ़ता भी चाहिए, साम्राज्य की सुदृढ़ता और अपनी सुरक्षा भी चाहिए। तो इल्तुतमिश ने क्या किया, मेरी बात को अच्छे तरीके से समझिएगा, कि इसने अपनी सुरक्षा और साम्राज्य साम्राज्य को मजबूत बनाने के लिए दो तीन उपाय किए।
जिसमें पहला उपाय था अपने राजधानी को परिवर्तन किया, यानी कि लाहौर जो ऐबक और उसके पूरे खानदान का और उससे जुड़े हुए लोगों का एक पूरा शक्तिपिंड था, वहां से शिफ्ट करके राजधानी कहाँ ले आया, यानी कि दिल्ली ले आया और यहाँ पे अपनी शक्ति का केंद्र बनाया। लाहौर के शक्ति को वहीं पे छोड़ दिया और अपनी शक्ति का केंद्र अलग से बनाया। देखिएगा ध्यान से, तो राजधानी परिवर्तन एक तरीके का इनका कूटनीतिक जो है ना अप्रोच था, ठीक है, एक। और दूसरा पॉइंट, इन्होंने 40 ऐसे सरदारों को, गुलामों को अपने पूरे के पूरे साम्राज्य के देख रेख के लिए और अपनी सुरक्षा के लिए लगाया कि 40 जो सरदार है इनका गुलाम भी है और कभी भी इनके कहने पे उन वो एक आ, आ, मतलब होता है ना कि एक बात पे जान देने वाली बात, तो वो एक बात पे जान देने वाली बात थी इन 40 सरदारों को। और इन 40 सरदारों को बहुत सारा इन्होंने रियायत दिया, बहुत सारे जमीन जगह दिए, छूट दिया, सैलरी दी, अपने तरीके से सेना के संगठन का छूट दिया और फिर अपनी सुरक्षा के लिए उनको पूरा का पूरा बंदोबस्त दिया। यानी 40 सरदारों को, 40 लोगों को एक ऐसा पूरा का पूरा बोलते हैं ना कि एक आयरन का पूरा का पूरा दीवार अपने तरफ 40 सरदार के रूप में घेर दिया कि इल्तुतमिश की सुरक्षा के लिए 40 जो सरदार है और उनके सैनिक और उनकी पूरी की पूरी व्यवस्था इल्तुतमिश के लिए काम कर रही है पूरे साम्राज्य में और इल्तुतमिश के आसपास, ठीक है ना। और इसे कहा गया चहलगानी या चालीसा, दल चालीसा या चहलगानी कहा गया इसे, जो 40 सरदारों का ग्रुप था। और इसे एग्जाम का बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मान लिया गया। किस लिए क्वेश्चन मान लिया गया? क्योंकि ये 40 सरदारों का ग्रुप जो है ना इल्तुतमिश के लिए और इल्तुतमिश के साम्राज्य के लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित हुआ। खास करके मैं ऐसे बताऊं तो पूरे दिल्ली सल्तनत के लिए सबसे महत्वपूर्ण साबित हुआ, क्योंकि दिल्ली सल्तनत को सुदृढ़ करने में इनका बड़ा योगदान रहा। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इल्तुतमिश ने क्या किया, फिर इक्ता प्रणाली की शुरुआत किया। इक्ता प्रणाली, ये इक्ता प्रणाली क्या होता है, अगर इसके बारे में हम बात करें तो ध्यान से समझिएगा। इक्ता प्रणाली मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, इक्ता क्या होता है वो बताता हूं मैं। मान के चलो कि इल्तुतमिश के पास इतना बड़ा साम्राज्य है, इतना बड़ा साम्राज्य है इल्तुतमिश के पास। अब इल्तुतमिश इस साम्राज्य को जो शासन करेगा उसको कैसे करेगा, तो उसको अलग अलग क्षेत्रों में बांट देगा, यानी कि भूमि का खंड, भूमि का खंड अलग अलग क्षेत्रों में इसको बांट दिया और अलग अलग जगहों पे अलग अलग इक्तेदार नियुक्त कर दिया। क्या नियुक्त कर दिया? इक्तेदार, इक्तेदार नियुक्त कर दिया, जो एक इक्ता का स्वामी था, एक इक्ते का। फिर दूसरे इक्ता में दूसरा इक्तेदार, तीसरे में तीसरा इक्तेदार, चौथे, पांचवे, छठे, सातवें, मतलब अलग अलग इक्ताओं में अलग अलग इक्तेदार। अगर इसको हम कंपैरिजन करें आज के हिसाब से तो हम क्या देखते हैं कि आज इतना बड़ा भारत है और इतने बड़े भारत में हम देखते हैं कि राज्यों की संख्या अट्ठाईस है और केंद्र शासित प्रदेश। तो कहने का मतलब यह है कि जिस तरीके से आज का भारत में अलग अलग स्टेट हैं, उनके अलग अलग मुख्यमंत्री है, केंद्र केंद्र शासित प्रदेश है तो वहाँ पे उपराज्यपाल है या प्रशासक है। तो ये जो शासन का व्यवस्था है उसी तरीके से इन्होंने क्या किया, जमीन के भूखंडों को इक्तों में बांट दिया और अलग अलग इक्तेदार नियुक्त कर दिया। इसी ये इक्तेदार कहीं ना कहीं इल्तुतमिश के शासन व्यवस्था को मजबूती दिया। क्यों? क्योंकि इनका काम क्या था इन इक्तेदार का, तो इक्तेदार का पहला काम था शासन व्यवस्था देखना अपने क्षेत्र में, शासन अपने क्षेत्र में, ठीक है, अपने क्षेत्र में इनका पहला काम था। दूसरा था कर वसूलना, कर वसूलना। तीसरा काम था करों को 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 केंद्र तक पहुंचाना, यानी कि इल्तुतमिश तक पहुंचाना, केंद्र तक पहुंचाना, इल्तुतमिश तक पहुंचाना, और आर्मी रखना, आर्मी रखना और आर्मी से भी इल्तुतमिश की मदद करना। ये सारा इसका काम था कि आर्मी रखेगा, आर्मी से जरूरत पड़ने पे इल्तुतमिश की मदद करेगा, कर वसूल करेगा, वहाँ के व्यवस्था को देखेगा और शासन व्यवस्था उसके पूरा का पूरा अंतर्गत होगा। ये सारी बात इल्तुतमिश ने कराया इस इक्ता व्यवस्था में, और ये इक्ता व्यवस्था ने इल्तुतमिश को बहुत सुदृढ़ता दी और आगे के व्यवस्था को भी सुदृढ़ किया। इसमें इसी से आगे चलते चलते हम देखते हैं कि चीज़ें बढ़ती जाती हैं। अकबर के समय में भी भारत में जो अकबर के साम्राज्य थे वो अलग अलग राज्यों में परगना में विभाजित था। अंग्रेज़ों के समय में भी भारत का जो पूरा का पूरा राज था वो अलग अलग राज्यों प्रोविंस में विभाजित था। अंग्रेज़ों के समय ग्यारह थे, अकबर के समय शायद दस था या सात था। तो ध्यान दीजिएगा इस पॉइंट को, एग्जाम का ये क्वेश्चन जो है ना इक्ता का बड़ा बनता है। तो इक्ता का स्वामी क्या कहलाया? इक्तेदार। उसके पास क्या क्या काम थे? अपने क्षेत्र में शासन कराना, कर वसूल करना, करों को केंद्र तक पहुंचाना, जो अधिशेष कर है खर्चे के बाद, आर्मी रखना, आर्मी का मैनेज करना, आर्मी से भी केंद्र का यानी कि इल्तुतमिश का मदद करना, ये बात ध्यान में रखिएगा। इसी इक्तेदार में से मैं थोड़ा सा आगे बढ़ के फिर पीछे चलूंगा। इसी इक्तेदार में से एक इक्ता था बिहार के सासाराम का इक्ता, सासाराम का इक्ता, जिसके इक्तेदार थे कौन? इसके इक्तेदार थे शेर शाह के पिता, ठीक है। इसी सासाराम के इक्तेदार थे शेर शाह के पिता, ठीक है, जहाँ पे शेर शाह फिर वहाँ पे जानते हैं आगे चल करके भारत का सम्राट बनते हैं। तो ये बात ध्यान में आप रखिएगा, इक्ता, इक्ता प्रणाली। चलिए अब फिर से इल्तुतमिश के पास चलते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताते हुए चलूंगा। इल्तुतमिश के पास फिर से पॉइंट मिलते हैं। ये पहला ऐसा राजा है जिसने खलीफा से मंजूरी ली। ये खलीफा कौन होते हैं? तो मैं एक बात बता दूं, जो खलीफा होते हैं ना वो इस्लाम के सबसे बड़े लोग माने जाते हैं, यानी कि उनकी अनुमति लेना जरूरी होता था उस समय।
जो इस्लामिक एक जो पूरा का पूरा रिलीजन है और उसका जो पूरा व्यवस्था उसमें खलीफा को सबसे ऊपर रखा गया है। कहा जाता है कि एक तरीके का ये पैगंबर होते हैं, एक तरीके का ये धार्मिक आ, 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 क्या बोलते हैं, सबसे बड़ा पद है, है ना। तो खलीफा से ये मंजूरी लेते हैं, ये पहला ऐसा शासक है, इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। इसी के समय चंगेज खां भी भारत के आसपास आक्रमण करते हैं। दरअसल चंगेज खां मंगबर्नी का पीछा करते हुए भारत की सीमा में चले आते हैं। ध्यान रखिएगा मेरी बात को अच्छे तरीके से, मैं जो बोल रहा हूँ क्वेश्चन आपसे पूछेगा तो मैं कहानी बताता हूँ कि चंगेज खां मंगबर्नी का पीछा करते करते भारत तक पहुंच जाते हैं। मंगबर्नी जो है ना क्या बोलते हैं, हेल्प मांगता है किससे, इल्तुतमिश थे। तो चंगेज खां इल्तुतमिश और चंगेज खां के बारे में जानता था अच्छे तरीके से कि वो किस तरीके का बर्बर है, वो मंगोल था। देखिए नाम खान है लेकिन इसका मतलब ये मत समझिएगा कि वो इस्लाम को मानता है, नहीं, उस समय खान एक उपाधि हुआ करता था, इस बात को याद रखिएगा। तो वो मंगोल है और वो जिस भी आ, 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 क्या बोलते हैं नगर से या जिस भी शहर से निकल जाता है वो शहर जो है ना छः सात महीनों के लिए वीरान हो जाता है, उस शहर के एक एक लोग को वो मार देता है। ऐसा था चंगेज खां और ऐसा ही कुछ था तैमूर, ठीक है। तो चंगेज खां अब मंगबर्नी जब सहायता मांगता है इल्तुतमिश से, तो इल्तुतमिश बड़े ही सूझबूझ के साथ मंगबर्नी को सहायता देने से मना कर देता है, क्योंकि मंगबर्नी को सहायता देने का मतलब है आ बैल मुझे मार वाली बात है। और एक बार चंगेज खां अगर दिल्ली तक आ जाता तो पूरे लाहौर से लेकर के दिल्ली तक का जितना भी क्षेत्र था ना उसको ऐसा वीरान बनाता कि उसको फिर से हरा भरा बनने में पचास साल लग जाते। ऐसा था चंगेज खां, इतना बर्बर था वो, ठीक है। तो चंगेज खां का भारत के आसपास के या भारत के सीमाओं पर जो आक्रमण हुआ था उस समय कौन था, तो उस समय इल्तुतमिश ही राजा था। तो याद रखिएगा चंगेज खां, चंगेज खान, इल्तुतमिश। ये बात समझ में आ गया। चलिए आगे बात करते हैं। कुतुब मीनार का निर्माण पूरा किया, ये बात हमने आपको बताया था। और कुतुब मीनार के बताने के समय ही मैंने बताया था कि इसी परिसर में इसका कब्र भी है, यानी कि इसका पूरा का पूरा कब्र है, कुतुब परिसर में ही इसका कब्र है। किसका कब्र? इल्तुतमिश का कब्र है, यानी कि उसको वहां पे दफनाया गया है। आप जाइएगा तो वहां पे दिख जाएगा, मैं आपको दिखाऊंगा भी, ठीक है। चलिए, इसने दो नए तरीके के सिक्के चलाए, एक चांदी का सिक्का और एक तांबे के सिक्का। चांदी के सिक्के को टंका कहा गया और तांबे के सिक्का को जीतल कहा गया। और ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार पूछा गया है जिसका कोई हिसाब नहीं है, वीवीआई है, याद रखिएगा। तांबे के सिक्का को टंका कहा गया और सॉरी तांबे के सिक्का को जीतल कहा गया और चांदी के सिक्का को टंका कहा गया, याद रखिएगा इस बात को। चलिए आगे देखिए, ये है आपका टंका जो चांदी का है और ये है आपका जीतल जो तांबे का है, देख लीजिए अच्छे तरीके से आप। और ये देखिए इल्तुतमिश का मकबरा है जो कुतुब परिसर में ही है, इल्तुतमिश का मकबरा। तो ये है इल्तुतमिश का मकबरा जो कुतुब परिसर में ही है। तो जो कुतुब मीनार का परिसर है उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जैसा कि आप जानते हैं।
जैसा कि मैंने आपको बताया, मैं फिर से लिख दूं तो वहाँ क्या क्या है। इल्तुतमिश का मकबरा है, एक कुतुब मीनार है, ठीक है। दूसरा क्या है, अलाई दरवाजा है, अलाई दरवाजा है, अलाई दरवाजा है, अलाई मीनार है, अलाई मीनार है, ठीक है। और उसके बाद क्या है, कुबत उल इस्लाम मस्जिद है। ये बात भी लिख लीजिएगा अपने कॉपी में, बहुत सारी बातें कर ली, बार बार लिखवाओगे कितना, ठीक है। चलिए, अब इल्तुतमिश की मृत्यु हो जाती है और इल्तुतमिश के मृत्यु के बाद इल्तुतमिश अच्छे तरीके से समझता है कि मेरा जो बेटा सब है वो कोई काम का नहीं है, है ना, पूरा सब के सब भंकर है, भांग खा के सोने वाला, मुर्गा मुर्गी का लड़ाई लड़ाने वाला और लंडा को नचाने वाला, इतना ही है हमारा बाल बच्चा और किसी काम का नहीं है। लेकिन उसकी बेटी पे उसको बहुत भरोसा होता है और इल्तुतमिश अपने बेटी को अपना राजा बनाना भी चाहता है, यानी कि अपने आने वाला जो पूरा का जो होता है ना कि हमारा आने वाला जो राजा होगा वो कौन होगा, सुल्तान कौन होगा, तो बनाना भी चाहता है। लेकिन चूंकि उस समय एक पूरा का पूरा दौर ऐसा था जिसमें महिला को राजा बनते देखना किसी को पसंद नहीं था, किसी भी दरबार को पसंद नहीं था, किसी भी दरबार के मंत्री को पसंद नहीं था, किसी भी दरबार की पूरे के पूरे व्यवस्था को पसंद नहीं था। लेकिन जब इल्तुतमिश की मृत्यु होती है तो रुकुद्दीन, कहना कि भंकर है, मुर्गा मुर्गी लड़ाने वाला, कोई काम का नहीं है, ठीक है, कोई काम का नहीं है ये, तो रुकुद्दीन राजा बनता है। लेकिन रुकुद्दीन के राज्य अब चूंकि इसके पास की कोई काम का नहीं है, तो एक दिन जो है ना, क्या बोलते हैं, नमा नमाज के समय में, यानी कि जब भी हो रहा होगा, तो रजिया सुल्तान पुरुषों के वेश में पहुंचती है वहाँ पे। और फिर कुछ जो अमीर होते हैं, अमीर अमीर मतलब पैसे वाला नहीं, वो एक शक्तिशाली पद होता है, एक शक्तिशाली व्यक्ति, तो कुछ अमीरों को अपने जो है ना बातों में शामिल कर लेता है, यानी कि अपने बातों में ले आता है और वहाँ पे शासन करना, यानी कि सुल्तान बन जाती है। 1236 से 1240 इनका टाइम पीरियड है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम का क्वेश्चन है। रजिया सुल्तान आप जानते हैं एकमात्र महिला शासिका है जो कि दिल्ली सल्तनत पे शासन किया है। बाद बाद में रजिया सुल्तान के बाद मुझे कोई भी ऐसा शासिका नहीं दिखती है जो दिल्ली पर शासन किया हो, सीधे इंदिरा गांधी जी फिर मुझे दिखती हैं, ठीक है। और बीच में जो दौर होता है अंग्रेज़ों का, तो फिर वो दिल्ली से शासन नहीं होता है, वो शासन तो फिर इंग्लैंड से होता है और वहाँ पे महारानी थी विक्टोरिया और जो भी, लेकिन दिल्ली से शासन व्यवस्था करने वाली फिर इंदिरा गांधी जी दिखती है रजिया के बाद। तो एकमात्र मुस्लिम महिला, पहली और एकमात्र मुस्लिम महिला है जो जिन्होंने भारत पर शासन किया, रजिया सुल्तान, जो इल्तुतमिश की बेटी थी, बहुत काबिल बेटी थी, बड़े अच्छे तरीके से शासन किया। लेकिन आप जानते हैं कि वहाँ कट्टरपंथियों को ये बिल्कुल भी इनका शासन करना अच्छा नहीं लगता था। और ऊपर से और देखो, एक तो लड़की है और शासन कर रहा, ऊपर से इसने क्या किया कि होता है ना कि एक लिहाज में रहे, व्यवस्था में रहे। इसने क्या किया, अपने पिता का ड्रेस पहना, चोंगा वोंगा और तलवार पिता का रखा और फिर उसी तरीके से अपने महल में बैठ करके और फैसले करती थी और शासन करती थी, मतलब आलीशान तरीके से। और ये देख करके लोगों को और जो है ना उनको ख़राब लगने लगता था, जो कट्टरपंथी तरह के लोग थे जिनकी सोच उस तरीके का था, ठीक है। तो षड्यंत्र चलना शुरू हो गया और उस षड्यंत्र की शिकार हो गई और हरियाणा के मेवात में इनकी मृत्यु हो गई डकैतों के हाथे, ठीक है। हरियाणा के अब यहाँ पे पूरी पूरी कहानी है कि किस तरीके से एक हबसी के साथ इनका संबंध था या फिर फिर बाद में चलकर किस तरीके से वो शादी कर लेती हैं, फिर वहाँ पे उनकी मृत्यु होता है। तो वो पूरी कहानी यहाँ पे हम लेके नहीं चलेंगे, लेकिन हरियाणा में इनकी मृत्यु हुई, हरियाणा के मेवात में, या हरियाणा ना लिख के हम मेवात लिख दे, डकैतों के हाथों इनकी मृत्यु हो जाती है अपने समय में और फिर ये इनका काम खत्म हो जाता है चार साल में ही। तो इनकी मृत्यु होना और इनका शासन व्यवस्था का समाप्त होना, ये वहाँ के जो अमीर वर्ग थे या फिर वहाँ के जो उलेमा थे या फिर जो भी आप कहते हैं ना कि जो शक्तिशाली वर्ग थे, उसके न चाहने के वजह से हुआ, क्योंकि वो पसंद नहीं करते थे कि रजिया शासन करे। चलिए ठीक है, रजिया के बाद बहराम शाह आता है, कोई काम का नहीं है, कोई काम का नहीं है। देखो कुछ लिखे हुए हैं क्या इसके, कुछ काम का नहीं है, बस वैसे ही है सब मुर्गा मुर्गी लड़ाने वाला सब के सब। मसूद शाह वो भी वैसे ही है, भांग भांग पी करके लौंडा उंडा नचाने वाला, कोई काम का नहीं है। नसरुद्दीन महमूद, इस ये दरवेशी राजा के नाम से आ, आ, क्या बोलते हैं इसको जाना जाता है। ये देखो 20 साल तक शासन किया, 20 साल तक शासन किया और इसके बारे में बताने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है सिवाय कुछ पॉइंट के। कैसा शासक है, 20 साल तक शासन किया, कितना गया गुजरा होगा जिसका कोई हिसाब नहीं है। खैर चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं। इसके बारे में बात क्या है कि नसरुद्दीन महमूद की जो शादी हुई थी वो बलबन के बेटी से हुई थी, बलबन की बेटी से, बलवन, बलबन की बेटी, बलबन की बेटी से नसरुद्दीन महमूद की शादी हुई थी। यह किसी काम का नहीं था, ये बात बलबन जानता था, ठीक है। घर का ताला ठीक कराना, अच्छा इसके बारे में कहते हैं कि अपना टोपी सी के जीवन गुजारता था, मतलब हद है, मतलब अच्छा इसको एक आदर्श रूप में भी जाना जाता है। कुछ इतिहासकार इसके आदर्शवादिता का और इसके इसका बड़ा गुणगान करते हैं। मैं मुझे तो बड़ा अजीब लगता है कि आप एक बात बताओ, पूरी की पूरी व्यवस्था आपको दे दिया गया है कि आप इसको चलाइए, मेरी बात को समझिए, पूरा का पूरा साम्राज्य आपको दे दिया गया है कि आप इसको चलाइए और उसको चलाने के लिए आपको संसाधन ना दे, कैसे चलाओगे आप? आज समझो कि आपको मुख्यमंत्री बना दिया गया और आपको कहेंगे कि तुमको गाड़ी नहीं देंगे, तुमको प्रदेश का मुख्यमंत्री बना दिया गया है, मान के चलो यूपी या किसी भी राज्य का नाम ले लेते हैं, सहारनपुर से लेकर के यूपी में कहते हैं, सहारनपुर से लेकर के और यहाँ पर समझ लीजिए कि बिहार के क्षेत्र तक बलिया तक आपका पूरा का पूरा व्यवस्था है, शासन है, और वहाँ तक शासन कर करना है, आपको गाड़ी नहीं दिया जाएगा, ठीक है। आप पैदल घूमिए, शासन कीजिए, आपको खाना जो खाएंगे तो खुद काम करोगे तो जो उसका सैलरी मिलेगा उससे खाना खाओगे, ऐसे नहीं देंगे आपको। कपड़ा पहनने के लिए आपको राज्य व्यवस्था नहीं करेगी, आप खुद कमाइए। और अरे हद हो गया यार, मुख्यमंत्री है उसको काम दिए हो, इतना बड़ा क्षेत्र है तो उसको कुछ ऐसा चीज़ से तो फ्री करो, मतलब जो मानवीय जो ज़रूरत है वो तो उसको दो, कपड़े दो, उसको गाड़ी मुहैया कराओ, उसको खाना मुहैया कराओ, जिससे वो उसका दिमाग दिमाग उधर नहीं भटके, तो फिर वो शासन पे दिमाग दे सके। ये तो एक नॉर्मल है, चाहे वो मुख्यमंत्री कोई हो, चाहे मायावती जी हो, चाहे अखिलेश यादव जी हो, चाहे योगी आदित्यनाथ जी हो, कोई हो, क्या फर्क पड़ता है। ये व्यवस्था तो आप देंगे ना, एक सिंपल तरीके से आप समझिए। एक अब ये बंदा टोपी सीखे या फिर अपना काम करके अपना गुजारा करेगा तो सल्तनत पे कौन ध्यान देगा? इसका पूरा ध्यान तो टोपी सीने में रह जाएगा, तो पूरा ध्यान जो है ना वो चलाने में रह जाएगा, तो ये फिर ये कैसे सल्तनत को ध्यान दे पाएगा, कैसे सल्तनत को आ, आ, क्या बोलते हैं देगा? उसको तो ये सोचना है कि हम टोपी एक सिएंगे, शाम में बिकेगा तो उससे पैसा आएगा तो हम खाना खाएंगे। जब यहाँ पर दिमाग बढ़ जाएगा तो फिर तुम शासन नहीं चला पाओगे, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। तो इसलिए आप देखिएगा जितना बड़ा अधिकारी होता है उसकी सुविधाएं उतनी ज़्यादा होती है। किस लिए? क्योंकि आप उसको कुछ सुविधाएं नहीं देंगे तो वो उधर ही उलझा रहेगा, तो फिर अब व्यवस्था कैसे कर पाएगा, मतलब सोच कैसे पाएगा, व्यवस्था कैसे चलाएगा। तो ये मुझे थोड़ा सा बेवकूफ़ टाइप का चीज़ लगता है, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है जब मैं इस नज़रिए से देखना शुरू करता हूँ, इतना बड़ा सल्तनत और टोपी सी के राजा अपना जीवन बिता रहा है, किसी काम का नहीं था ये, मिला जुला करके मैं ये कहना चाहता हूँ, किसी काम का नहीं है ना, वही सब मुर्गा मुर्गी लड़ाने वाला सब। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। अब अगला एक शासक आता है, ये भी गुलाम है, ये इल्तुतमिश का गुलाम है, बड़ा इंपॉर्टेंट शासक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आते हैं तो बड़ा इंपॉर्टेंट है। बारह सौ छियासठ से बारह सौ सतासी इसका टाइम पीरियड है, बड़ा इंपॉर्टेंट शासक है। इंपॉर्टेंस इसका किस बात का है वो भी मैं बताऊँ। सबसे पहले इसने दल चालीसा के शक्ति को तोड़ दिया। देखो वीवीआई है। बलबन क्या था? एक गुलाम था, इसके बारे में भी बात करूं मैं। बलबन एक गुलाम था, और जब बलबन एक गुलाम है तो मेरी बात को अच्छे तरीके से समझिए, उसकी मानसिकता उसी तरीके का है, और वो बन गया है राजा, क्योंकि अपनी बेटी की शादी किया था किसे? ये बलबन है, ठीक है। इसे ये ये एक्सट्रीम टाइप का कट्टर था, एक्सट्रीम टाइप का, ठीक है। तो अपनी बेटी से शादी कर दिया रुकुद्दीन का, जो पीछे नसरुद्दीन जो राजा आपने देखा। उसके बाद अब क्या देखते हैं कि अब वो किसी काम का नहीं है तो उसके जगह पे ये राजा बन जाता है। बुढ़ापे में बलबन राजा बनता है, ये भी बात आप समझ लीजिए।
तो बलबन चूंकि खुद निम्न कुल का था, अब गुलाम हो तो इसका मतलब तुमको खरीदा गया है बाजार से, गुलाम हो तो इसका मतलब है कि तुम्हारे घर वालों और तुम्हारे खानदान का कुछ पता होगा नहीं। नॉर्मली ऐसा ही होता है, मतलब 85%, 15% में पता होता है कि चलो हाँ ये उस उससे बिलोंग करते हैं, तो तुम्हारा कुछ पता होता है नहीं, ठीक है, तुम गुलाम हो तो तुम्हारा जो कुल है वो निम्न ही है। और खुद निम्न कुल होकर के, निम्न कुल के होकर के, और जितने भी निम्न कुल के लोग को वो देखता था तो ये कहता था अपने अपने उसमें कहा अपने इतिहासकारों को कि जब मैं निम्न कुल के लोगों को देखता हूँ तो मेरे खून खौलने लगता है, मेरी हाथें तलवार पे चली जाती है और दिल करता है कि उसका सर धड़ से अलग कर दूँ, क्योंकि वो निम्न कुल में पैदा हुआ है। यानी कि उच्च कुल को आप वरीयता दे रहे हैं और खुद आप गुलाम थे। मतलब लोगों को ये दिखाना चाहता है कि मैं गुलाम नहीं था, लोगों को ये दिखाना चाहता है कि मैं निम्न कुल का नहीं था, लोगों को ये बताना चाहता है कि मेरे में दैवीय शक्ति है, लोगों को ये बताना चाहता है कि मैं तुम्हारा राजा हूँ और मेरी व्यवस्था और मेरी जो स्थिति है वो देखो। यानी कि जब तक वो किसी को दबाएगा नहीं तब तक खुद को ऊपर कैसे लेके आएगा, सिंपल पॉइंट ये है। तो बलबन इस इस नज़रिए का शासक था, यानी वो कुंठित नजरिए का था, क्योंकि उस उस बैकग्राउंड से नहीं था जिस बैकग्राउंड से शासक नॉर्मली आते हैं, तो गुलाम था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो इसने क्या किया कि सबसे पहले दल चालीसा को तोड़ दिया। दल चालीसा को क्यों तोड़ा? क्योंकि जिस दल का वो था मेंबर और जिस दल ने सल्तनत को मजबूत किया था, जिस दल ने इल्तुतमिश को मजबूत किया था, वही दल अब जो है ना आगे के शासकों के लिए क्या हो गया, गले की हड्डी बन गई। और उस और बलबन जानता था कि ये मेरे लिए भी इसी तरीके का काम करेगा, क्योंकि मैं भी गुलाम था और उस कहीं ना कहीं उसी दल का बिलोंग करता हूँ, तो दल वाले लोग हर चीज़ समझते हैं। अरे तुम एक ही साथ रहने वाले लोग हो तो तुम नहीं जानोगे अपने दोस्तों को कि वो किस टाइप का है, ठीक है। तो इसने क्या किया, सबसे पहले दल को तोड़ दिया, चलो दल खत्म, दल चालीसा समाप्त, दल खत्म। सबसे पहले इसने दल तोड़ने का काम किया ताकि कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है। दूसरा क्या है कि अपना जो वंशज है वो अफरासियाब, यानी कि जो महान वंशज कभी इतिहास में रहे होंगे उसको अपना वंशज माना, मतलब हम उससे जुड़े हुए हैं। जैसे नॉर्मली कहते हैं, कैसे एक कहावत है, हमारा चाचा भी विधायक है, है ना, मतलब खुद को उनसे जोड़ना जो कि अपने कुछ अच्छे जगह पे पहुंचा हुआ है जहां प्रभावशाली लोग हैं, उससे खुद को जोड़ना। ये ये टर्म, ये ये जो पूरी की पूरी मानसिकता है आज भी चलता है। आप मानते हैं ना इस बात को कि खुद को वैसे लोगों से जोड़ लिए जो कि प्रभावशाली है। तो ये प्रभावशाली जो एक पूरा वंश हुआ करता था कभी, उसका अपने आप को बोला कि मैं उस वंश का हूँ, मतलब तुम गुलाम थे और तुम उस वंश के हो गए। खैर चलिए, तो उसने ऐसा जोड़ा, मतलब कहा कि मैं अफरे अफरासियाब का वंशज हूँ, ठीक है, महान वंश का वंशज हूँ मैं, और मैं मैं क्या हूँ, ईश्वर की परछाई हूँ, मैं जिल्ले इलाही हूँ, उसको उसको कहा गया क्या, मैं अफरासियाब का वंशज ये बता, हाँ जिल्ले इलाही, ईश्वर की पछाया, मतलब अपने आप को ईश्वर की छाया बोला, मतलब मैं जिल्ले इलाही हूँ, मैं ईश्वर का छाया हूँ, ऐसा करके बोला इसने। मतलब समझ रहे हो ना, खुद को हर चीज, मतलब खुद को साबित करने के लिए वो हर एक व्यवस्था। और इसके बारे में बताऊं कि मैं ये अपने कुछ अंगरक्षक रखते थे, और अंगरक्षक को ये था कि नंगी तलवार लेकर के मेरे सामने में खड़ा रहना, ताकि जो दरबार में लोग हैं वो हमसे डरते रहे कि देखो नंगी तलवार। कभी भी शराब, इसने दरबार में शराब पीना बंद करवा दिया। इसने आपस में, यानी कि जो मंत्री वगैरह थे आपस में, हालांकि इसने भी वही किया, अलाउद्दीन खिलजी ने भी आगे वो करता है, आपस में मंत्रियों का एक पूरा मंत्रणा वगैरह और शराब पीने पे पाबंदी और ड्रेस कोड को लागू कर दिया कि तुम भी फलना फलना ड्रेस पहन के आओगे, पूरा ड्रेस कोड, जैसे कंपनियों में ड्रेस कोड होता है उस तरीके से ड्रेस कोड लागू कर दिया, स्थान निर्धारित कर दिया कौन कहाँ बैठेगा, मतलब व्यवस्था देख रहे हो। इसने ये कर दिया कि आ, आ, मतलब तुम आओगे तो हमारे सामने में झुकोगे, ठीक है, इस्लाम में किसी के सामने झुकना मना है ऐसा आ, मतलब मानते हैं, तो आ, हमारे सामने में झुकोगे और हमारे पैरों को चूमोगे भी, मतलब चूंकि मैं ईश्वर हूं, मैं ईश्वर का छाया हूं, मैं जिल्ले इलाही हूं, तो तुम मेरे सामने आओ और हमको झुको, हमको ईश्वर मानो। यानी कि सिजदा, जिसको सजदा सिजदा जैसे पढ़ते हैं आप, और पैबोस, एग्जाम का क्वेश्चन है याद रखिएगा, वीवीआई है। सिजदा और पैबोस की पूरी की पूरी प्रथा इसने शुरू कर दिया इसने, ठीक है। और ये कहानी यहीं से शुरू हुआ है, सिजदा और पैबोस की, कहा जाता है कि इसने ये प्रथा को शुरू किया। तो एग्जाम का क्वेश्चन, इसने नौरोज का, अब नौरोज का त्यौहार पारसियों का त्यौहार है। नौरोज मैं बता दूं कि इस्लामी त्यौहार नहीं है, नौरोज क्या है, पारसियों का त्यौहार है। पारसी एक धर्म है जो ईरान के रहने वाले थे, तो चूंकि वो एक महान हो गए थे तब तक, तो इसने क्या किया कि नौरोज का त्यौहार शुरू कर दिया कि नौरोज होगा हमारे यहाँ। नौरोज मतलब नव वर्ष होता है, एक new year, happy new year वाली बात, तो नौरोज नव वर्ष, तो इसने नव वर्ष का पूरा का पूरा त्यौहार मनाना शुरू कर दिया, ठीक है। और इतना सब कुछ होने के बाद भी अगर कोई इसका विरोध करता तो उसके साथ इतनी सख्ती से पेश आता कि लोगों के दिल दहल जाते कि आगे कोई इसका विरोध कर सके। रक्त और तलवार की नीति से कहा जाता है। मैं एग्जाम्पल आपको समझाता हूं। दिल्ली के आसपास कुछ मेवाती थे जो बड़े शोर मचाते थे, या शोर मचाने का मतलब हल्ला नहीं करना, शोर मचाने का मतलब डिस्टर्ब करना, राजा को के जो पूरा का पूरा कन्वाई होता था उसको लूट लेना, सैनिकों को मार देना, हस्तक्षेप कर लेना, जंगलों को का मतलब पूरा एक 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 बना के रखा था पूरा का पूरा। तो इसने क्या किया, बलबन ने पूरे दिल्ली को घेरवा दिया, ठीक है, अपने सैनिकों से, जंगल को कटवाया और जहां जहां मेवाती मिले सबको पकड़ करके और दिल्ली के सड़कों पे सुला करके और उसमें कील ठोक दिया। ध्यान देखिए, इसके रक्त और नीति का उदाहरण बताता हूं कि मेवातियों को पकड़ करके दिल्ली के सड़कों पे सुला करके कील ठोकवा दिया, चारों तरफ कील ठोकवा दिया और उसके ऊपर से हाथी चला दिया।
मतलब कि मौत तो देंगे लेकिन मौत का ऐसा तांडव होगा, मृत्यु ऐसे दिखाई देगी कि अगर बगल वाला देख ले तो फिर जीवन भर भूल जाए कि हमें विरोध जैसे कोई शब्द भी होता है, ऐसा बलबन था। ठीक है, तो बलबन की कहानी बड़ा ही दिलचस्प है अगर आप इतिहास में पूरे तरीके से पढ़ेंगे तो। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बलबन को अगर हम देखें तो सिजदा और पैबोस एग्जाम का क्वेश्चन बनता है। चालीसा का किसने तोड़ा, ये एग्जाम का क्वेश्चन बनता है। और एक सैन्य विभाग की स्थापना किया था जिसे दीवाने आरिज कहा जाता है, ये एग्जाम का क्वेश्चन बनता है। और दीवाने आरिज एग्जाम का क्वेश्चन वीवीआई है, सबसे ज्यादा बार यही बनता है, यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट यही है, वीवीआई है। तो दीवाने आरिज क्या था, ये दीवाने अर्ज, अर्ज भी बोलते हैं कभी कभी, कभी कभी इसे अर्ज भी बोलते हैं। ठीक है, तो ये सैन्य विभाग था और इसकी स्थापना बलबन करता है। ये बात आप ध्यान में अच्छे तरीके से रखेंगे बलबन के बारे में, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और सारी बात मैंने समझा दिया है, इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। आगे बढ़ें, चलिए आगे बढ़ते हैं। बलबन के बाद Gulam Vansh का कहीं कोई कुछ विशेष बात नहीं है। कहते हैं Gulam Vansh के अंतिम जो शासक हो कैकुबाद है। ठीक है, तो बलबन के बाद Gulam Vansh के अंतिम शासक कैकुबाद है ऐसा कहते हैं। तो Gulam Vansh वहां पे समाप्त हो जाता है और Gulam Vansh के समाप्ति के बाद एक नया वंश शुरू होता है जिसको कहते हैं Khilji Vansh, यानी खिलजी डायनेस्टी। देखिए 1290 से 1320 खिलजी डायनेस्टी का पूरा टाइम पीरियड है, कोई फर्क नहीं पड़ता है डायनेस्टी का टाइम पीरियड से। अगर आपसे टाइम पीरियड पूछेगा भी तो अलाउद्दीन खिलजी का पूछेगा। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम खिलजी डायनेस्टी के फाउंडर के बारे में बात कर ले तो खिलजी डायनेस्टी के जो फाउंडर है, जो संस्थापक है, हिंदी में भी लिखा हुआ है और इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, याद रखिएगा। जलालुद्दीन खिलजी है, जलालुद्दीन खिलजी, याद रखिएगा जलालुद्दीन खिलजी। इसके भतीजा है अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी जलालुद्दीन खिलजी को मार करके खिलजी डायनेस्टी यानी कि इस सत्ता पे काबिज होता है अलाउद्दीन खिलजी। अगर खिलजी डायनेस्टी की हम बात करें या पूरे दिल्ली सल्तनत की बात करें तो इल्तुतमिश एक महान शासक होता है सल्तनत की बात से, लेकिन अलाउद्दीन खिलजी से महान शासक दिल्ली सल्तनत में कोई नहीं आता है। ये बात भी आप याद करके रखेंगे, ठीक है। तो अलाउद्दीन खिलजी से भी एग्जाम के क्वेश्चन बहुत बनते हैं और खास करके पद्मावती और अलाउद्दीन खिलजी, आपने फिल्म भी देखा होगा, मैंने वो किताब पढ़ा है पद्मावत, <clears throat> ठीक है। पद्मावत के राइटर कौन है वो आप हमें कमेंट में लिखेंगे। राइटर, लेखक, किसके लेखक, मैं लिख देता हूँ लेखक, किसके लेखक, पद्मावत के।
पद्मावत के लेखक का नाम आप हमें बताएंगे कौन है। पूरी कहानी कुछ अलग तरीके का, फिल्म में शायद कुछ अलग तरीके से दिखाया गया होगा, तो कहानी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आगे बढ़ता हूँ। तो जलालुद्दीन खिलजी जो है ना, वो खिलजी डायनेस्टी के क्या है, फाउंडर है, संस्थापक है, और इसके बड़ा इंपॉर्टेंट शासक है अलाउद्दीन खिलजी। मैं जरा अलाउद्दीन खिलजी के बारे में कुछ बातें करूं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी और ऐसे भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पहला ऐसा शासक है अलाउद्दीन खिलजी जो धर्म को अलग करता है। धर्म को किससे अलग करता है? तो धर्म को राजनीति से अलग करता है, राजनीति से। दरअसल इसके दो आ, आ, सपने थे, दो। पहला सपना था एक नया धर्म की स्थापना करना और दूसरा सपना था विश्व विजेता बनना। पहला सपना है नया नया धर्म बनाना और दूसरा है विश्व विजेता बनना। लेकिन इसका एक सलाहकार है, इसने कहा कि देखो ठीक है, आ, मतलब समझो बात को, तुम ज़्यादा बदमाशी मत करो, ठीक है, जो मिला है उस पर शासन करो, उसी व्यवस्था को मजबूत करो, विश्व विजेता बन लेंगे, पहले अपना भारत तो जीत लो, दक्षिण भारत तक है भाई, तुम कहाँ हो। तो अलाउद्दीन खिलजी ये काम आ, कहता है कि चलो पहले भारत को जीतते हैं। तो इसने दो चार बड़ा इंपॉर्टेंट काम किया जो एग्जाम के भी क्वेश्चन बनते हैं और अलाउद्दीन खिलजी की कहानी को बनाने में काम आता है। पहला काम क्या किया कि इसने धर्म को अलग कर दिया राजनीति से। बोला कि धर्म अपने जगह, राजनीति अलग जगह। इसने पहली बार कहा कि राजा जो है ना कोई रिश्तेदारी नहीं जानता है, किंगशिप नो नो किनशिप, ठीक है, ये बात आप जानते हैं, किंगशिप नोज नो किनशिप, ठीक है। तो इस ये इस पे अलाउद्दीन खिलजी पे बहुत ज़्यादा लागू होता है, ये बात आप समझिएगा। तो धर्म को क्या किया, राजनीति से अलग। ये बिल्कुल राजनीति में धर्म को इंक्लूड ही नहीं किया। कट्टरपंथी अपने घर जाओ, मौलाना वौलाना सब अपने घर जाओ, हमको कोई मतलब नहीं, हम अपने तरीके से शासन करेंगे। और खुद को द्वितीय सिकंदर कहता है। क्यों कहता है द्वितीय सिकंदर? क्योंकि वो, या सिकंदर सानी कहता है। क्यों? क्योंकि वो विश्व विजेता बनना चाहता है। तो सिकंदर सानी भी कहा क्योंकि वो विश्व विजेता बनना चाहता है। ये दोनों बातें था। उसके बाद इसने क्या किया, पूरी की पूरी एक व्यवस्था बनाई और एक अस्थाई सेना रखने का व्यवस्था बनाया। अस्थाई सेना यानी कि परमानेंट आर्मी का पूरा का पूरा व्यवस्था बनाया। तो पहली बार अगर परमानेंट आर्मी दिखता है, हालांकि सैन्य विभाग की स्थापना दीवान आरिज बलबन ने किया था, लेकिन पहली बार परमानेंट आर्मी अगर कहीं दिखता है तो अलाउद्दीन खिलजी के समय दिखता है परमानेंट आर्मी। इस बात को याद रखिएगा। और उस आर्मी की व्यवस्था के लिए इसने बहुत सारे काम किए, क्योंकि उसे पता था कि जब तक आर्मी व्यवस्थित नहीं रहेगा और जब तक आर्मी हमारे पास मजबूत नहीं रहेगा, हम क्षेत्रों को नहीं जीत सकते हैं और न ही एक सुदृढ़ और, और महान शासक के रूप में हमारी गिनती होगी।
तो इसने क्या किया कि आर्मी को पूरा व्यवस्थित करना शुरू किया और अस्थाई आर्मी बनाया और आर्मी को अस्थाई रूप से वेतन देना शुरू किया, ये काम किया। यानी आर्मी को अस्थाई बनाने के लिए जो काम करना था वो सब करना शुरू किया। बहुत कुछ लिखा हुआ है, बहुत कुछ मैं समझा रहा हूँ, उसको आप देखिएगा। तो आर्मी को स्थापना किया और आर्मी को अस्थाई वेतन देना शुरू किया, जैसे कि अगर आपकी नौकरी लगेगी तो आपको अस्थाई वेतन मिलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो अस्थाई वेतन देना शुरू किया। एक दूसरी बात यहाँ पर क्या है कि आर्मी के पहचान के लिए, जैसे कि आपके पहचान आपका क्या है, तो आपका आइडेंटिटी कार्ड आपकी पहचान है, ठीक है। अगर आपकी नौकरी लगेगी तो कि भाई उस पर आपका फोटो होगा, उस पर आपका नाम लिखा होगा, डेट ऑफ बर्थ लिखा होगा, ब्लड ग्रुप लिखा होगा, आपका पिता का नाम लिखा होगा, आपका एड्रेस लिखा होगा, आपका जो पूरा का पूरा जो आ, क्या बोलते हैं यूनिक आईडी होगा आपके जॉब का, वो यूनिक आईडी लिखा होगा। यही सब होता है नॉर्मली जो आपके नौकरी का पूरा आइडेंटिटी कार्ड होता है नॉर्मल तरीके से जो मैं बात कर रहा हूँ। तो इसने उस प्रथा को शुरू किया, इस किसने, अलाउद्दीन खिलजी ने, और वो प्रथा आज तक आप जान रहे हैं अलग अलग तरीके से चला आ रहा है। तो इस प्रथा को इन्होंने क्या कहा, चेहरा या हुलिया और दाग। अब इसको कैसे किया वो बताता हूं। देखो, चेहरा या हुलिया का मतलब यह है कि इसने आर्मी का जो उनके पास सेना था और सेना के जो सिपाही थे, तो सिपाहियों का पूरा का पूरा ब्यौरा रखने लगा, यानी कि बायोमेट्रिक रखने लगा सिपाही का। सिपाही का क्या, बायोमेट्रिक, ठीक है, बायोमेट्रिक रखने लगा। ये बात ध्यान रखिएगा, बायोमेट्रिक। बायोमेट्रिक का मतलब है लंबाई कैसा है, रंग कैसा है, आंखों का रंग कैसा है, चेहरे का रंग कैसा है, बालों का रंग कैसा है, सीना कैसा है, ये सारा चीज, ठीक है, ये रखना शुरू कर दिया किसने, अलाउद्दीन खिलजी ने। इसी को चेहरा या हुलिया कहा गया, चेहरा या हुलिया कहा गया, ठीक है। दाग और हुलिया की प्रथा अगर आपने सुना होगा तो इसी को कहते हैं। और दाग क्या था, तो दाग क्या था कि घोड़ों को दागने का प्रथा एक पूरा का पूरा शुरू किया। घोड़ों को, किसको, घोड़ों को दागने का प्रथा शुरू किया, घोड़ों को। तो घोड़ों पे एक आइडेंटिफिकेशन मार्क दे दिया गया और जो सेना था उसको राजकीय घोड़ा प्रोवाइड कराया गया राज्य के तरफ से, मजबूत घोड़ा, बेहतर घोड़ा। अच्छा, पहले क्या होता था कि घोड़ा जो मौजूद प्रोवाइड कराया जाता था तो सैनिक अब लड़ाई नहीं है तो क्या करेगा सैनिक, घोड़ा को टमटम में लगा दिया। टमटम समझते हैं, ट से टमटम है ना, तांगा, टांगा, तांगा जो भी समझते हैं, टमटम, तो उसमें लगा दिया, वहां से कमाई कर लिया, मतलब कुछ भी कर लिया। अच्छा वाला घोड़ा बेच दिया और दूसरा घोड़ा ले आया, उससे जो कमाई हुआ अपने घर में रख लिया, मतलब ये सारी कहानी खूब चलते थे। तो इसने क्या किया, घोड़ों पे मार्क लगाना शुरू कर दिया कि ये राजकीय घोड़ा है। अब एक बार घोड़ों पे मार्क लग गया तो फिर आप उसको कोई दूसरा काम में नहीं ले सकते हैं। अगर आप दूसरा काम में लेंगे तो उसका पूरा का पूरा दंड प्रावधान लगा दिया गया। और अलाउद्दीन खिलजी का जो दंड प्रावधान था वो बलबन के बाप था, दंड प्रावधान में बलबन का भी बाप था, ये बात याद रखिएगा।
तो ये काम इसने किया, यानी कि दाग और हुलिया का प्रथा शुरू किया, आर्मी का पूरा पूरा बायोमेट्रिक रखने लगा और घोड़ों को यानी इंस्ट्रूमेंट, घोड़ा उस समय क्या था, एक इंस्ट्रूमेंट था, तो उसका पूरा पूरा दाग लगाने लगा कि हमारी पहचान। इससे क्या होगा कि आर्मी में भी हेर फेर रुक गया और घोड़े के भी हेर फेर रुक गए, और अस्थायी वेतन देने से जो सैनिकों में एक जोश भी आया और एक व्यवस्था के प्रति ईमानदारी आया कि हमको वेतन मिल रहा है, हमें व्यवस्था में अच्छे तरीके से काम करना चाहिए। तो ये सारा व्यवस्था करना शुरू किया किसने, खिलजी ने। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। अगला पॉइंट अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया कि इसने, मैं ये बातें आपको बता दूं फिर आगे स्लाइड पे चलेंगे। अला, अगला पॉइंट क्या किया, इसने एक पूरा का पूरा बाजार बनाया अपने सेना के लिए। दरअसल इसको विशाल सेना चाहिए था। मैं इतिहासकारों के दृष्टिकोण बताता हूं और अपने दृष्टिकोण भी बताता हूं, वर्तमान से इसको हम जोड़ के भी देखेंगे। दरअसल इसको एक विशाल सेना चाहिए, विशाल सेना। तो अगर विशाल सेना और को अस्थाई वेतन देना है, अस्थाई वेतन देना है, ठीक है। अब अस्थाई वेतन अगर ज्यादा देगा तो उस सेना को वो रख नहीं पाएगा, ठीक है, उतना सेना नहीं रख पाया। तो इसने क्या किया कि वेतन को तो कम निर्धारित किया, बदले में एक नया बाजार बना दिया, बाजार बना दिया, ठीक है, जिसको बाजार नियंत्रण प्रणाली। मुख्य रूप से मैं इसको कारण मानता हूं, कुछ इतिहासकार अलग कारण भी दिए हैं। मैं इसको कारण इसलिए मानता हूं क्योंकि मेरे पास वर्तमान में जो चीज़ें चल रही है वो उदाहरण देने के लिए है, इसलिए मैं आ, कारण मानता हूं विशाल सेना को उस बाजार नियंत्रण प्रणाली के लिए। बाजार नियंत्रण प्रणाली बना दिया जिसमें तीन तरीके की बाजार उसने बनाया, तीन तरीके की बाजार, सराय अदल, ठीक है, अलग अलग बाजार था, मैं अलग अलग तरीके से बताता हूँ। एक बाजार था अनाज का, एक अनाज का बाजार था। एक बाजार था दास दासी और घोड़ों का, दास दासी और घोड़ा का बाजार था, ठीक है, घोड़ा का बाजार था। और एक बाजार था जिसमें कपड़े और महंगे कुछ आइटम जो भी था, अन्य अन्य वस्तु का बाजार था, ठीक है। तो तीन तरीके की बाजार इसने बनाया, ध्यान रखिएगा। और बाजार का जो रेट था उसको फिक्स कर दिया, रेट फिक्स कर दिया, रेट क्या कर दिया, फिक्स्ड कर दिया। ये हो गया। दूसरा पॉइंट इसने क्या किया, बाजार का रेट फिक्स किया और उसके देखरेख के लिए एक अधिकारी नियुक्त किया जिसे कहा गया सहना। अधिकारी नियुक्त किया, ये अधिकारी थे, अधिकारी।
और एक एक अधिकारी तो नियुक्त किया और एक डिपार्टमेंट भी बनाया, ठीक है, डिपार्टमेंट भी बनाया, उसके बारे में बात करेंगे। पहले मैं कुछ चीजें बाजार को समझा दूं। तो रेट फिक्स कर दिया, अधिकारी नियुक्त किया सहना, माप तौल में कमी, माप तौल पे भी बड़ा ध्यान दिया गया, माप तौल पे ध्यान दिया गया, ठीक है। मिला जुला करके एक ऐसी व्यवस्था बनाई गई जिसमें अगर एक जीतल में आ, मतलब ये एनसीईआरटी वगैरह में और भी आ, क्या सतीश चंद्रा ने अच्छे तरीके से लिखा है कितने जीतल में कितना अनाज मिलता था, कितने टंका में क्या मिलता था। तो उसने रेट अगर फिक्स कर दिया, अच्छे घोड़ों का रेट अच्छा होता है, टट्टू घोड़े या फिर आ, आ, सामान ढोने वाले घोड़ों का रेट कुछ और होता था। तो जो रेट था वो तय था, उसमें इतना आगे और इतना पीछे नहीं होगा, उतने ही में बेचना है। वजन में थोड़ा सा भी कमी बेसी नहीं होगा, जितना कम होगा उतना शरीर से मांस काट करके अलग कर दिया जाएगा। ये था प्रावधान, दंड प्रावधान। आप देख लीजिए, जो अलाउद्दीन खिलजी था खुद बाजार के देख रेख के लिए अपना वेश बदल करके और चला जाता था दूसरे वेशों में और बाजार के तोल मोल करता था, वहाँ के रेटों को पूछता था और जो भी गलत पाया जाता था उसके साथ बहुत बुरा व्यवहार था, मतलब अंत वाला बुरा व्यवहार। बाजार में कौन एंट्री लेगा, यानी कि बाजार में कौन सामान बेचेगा, इसका पूरा का पूरा ब्यौरा होना चाहिए, ठीक है। कि सामान बेचेगा तो उसका एक शर्त है, उस शर्त को मानना होगा, रेट फिक्स्ड है, माप तोल में गलती नहीं करोगे, गलती करोगे तो उसका परिणाम क्या होगा, सब कुछ बता दिया जाता था। एक लाइसेंस भी जारी किया जाता था, यानी कि पूरा का पूरा बाजार को अपने तरीके से इसने नियंत्रित किया। और चूंकि ये अलाउद्दीन के तलवार के बल पे और उसके नीतियों के बल पे नियंत्रण किया गया बाजार था, तो अलाउद्दीन खिलजी के बाद जब दूसरा शासक आता है तो ये बाजार का नियंत्रण समाप्त हो जाता है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो पूरा का पूरा ये अलाउद्दीन खिलजी पे टिका था। ठीक उसी तरीके से जिस तरीके से अशोक के ताकत पे और अशोक के बुद्धिमानी पे पूरा का पूरा जो धर्म का व्यवस्था था अशोक का, वो टिका था, क्योंकि अशोक के मरने के बाद ही वो पूरा धर्म खत्म हो जाता है और मौर्य साम्राज्य और समाप्त की दौर में चलाता है। और फिर उसके बाद जो नया वंश आता है वो बौद्ध धर्म की प्रश्रय वाला वंश नहीं आता है, वो वैष्णव धर्म या दूसरे धर्मों के लेकर के बात करना शुरू कर देता है। तो इसी तरीके से ध्यान रखिएगा कि पूरा अलाउद्दीन खिलजी पे बाजार नियंत्रण था, लेकिन अपने आप में ये एक बड़ा बे, बेहतरीन व्यवस्था था। वीवीआई इसलिए एग्जाम का क्वेश्चन बाजार नियंत्रण से पूछ लिया जाता है कि बाजार नियंत्रण व्यवस्था किसकी व्यवस्था था, तो अलाउद्दीन खिलजी का। अब जैसा कि मैंने आपको कहा कि मेरे पास उदाहरण है, तो वर्तमान में वर्तमान में जो आर्मी का कैंटीन है, ठीक है, ये कुछ ऐसा ही है। यहाँ पे रेट फिक्स है और उसका रेट मार्केट के रेट से बहुत कम है।
कम है, ठीक है। सामान भी अच्छा मिलने की संभावना है, ठीक है, अच्छा मिलने की संभावना है। जब से जीएसटी वगैरह लागू हो गया है तब से बाजार और कैंटीन में अंतर जो है ना कम हो गया है। लेकिन उससे पहले जब बैट वगैरह चलता था तो कैंटीन से सामान लाना बहुत सस्ता था, आज भी बहुत सस्ता है, उस समय और भी सस्ता था। चूंकि मैं जानता हूं कि कैंटीन की क्या व्यवस्था है, है ना, हम लोग कैंटीन वाले हैं, बहुत लोग हैं हमारे जो जुड़े हुए हैं, जिनसे मैं जुड़ा हुआ हूँ, वो हमसे नहीं, थोड़ा गलत हो गया, जिनसे मैं जुड़ा हुआ हूँ, क्योंकि आ, समझ गया ना, उसको समझिए, ठीक है। तो मैं जानता हूँ, मैं कैंटीन में सामान भी खरीदता हूँ। अब तो कैंटीन में साधारण आदमी को एंट्री बंद कर दिया है, जो फैमिली है, हस्बैंड वाइफ, वही एंट्री वहाँ कर सकते हैं, दूसरे को एंट्री करना बंद कर दिया और भी बहुत सारे नियम लागू कर दिए हैं। लेकिन अब मैं चूंकि कैंटीन में गया हूँ, मैं परचेज भी किया हूँ, सामान लाया हूँ, वहाँ पे पे भी किया हूँ, ठीक है। तो कैंटीन का जो रेट है वो कहीं ना कहीं आप बाजार नियंत्रण से मैं इसको जोड़ता हूँ, क्योंकि आर्मी का सैलरी, आज एक आर्मी की सैलरी एक बैंक पीओ के सैलरी के बराबर होता है, ये बात मैं जानता हूं और आप भी समझ लीजिए। अगर आपको लगता है कि बैंक पीओ अच्छी नौकरी है तो मैं आपको बता दूं, सैलरी के मामले में आर्मी जैसी बैंक पीओ के पास सैलरी नहीं है और ना आर्मी जैसी उनके पास व्यवस्था है। आर्मी के पास अपना हॉस्पिटल है, अपना स्कूल है, उनको खाना मिलता है, उनके माँ बाप बेटा सबकी हॉस्पिटल का पूरा का पूरा खर्चा है, बेटा मतलब बच्चे, वाइफ खुद, ठीक है। और फिर उसके बाद सैलरी है दुनिया भर के, महंगाई भत्ता है, बहुत है, मतलब बहुत है उसके पास, ठीक है। तो अब कैंटीन में अगर कम भी है बाजार से रेट तो उसको अफोर्ड किया जा सकता है। लेकिन शुरुआती दौर में भारत में आर्मी की वेतन बहुत कम था। उन्नीस सौ छियानवे में जब मेरे अंकल आर्मी में भर्ती हुए थे तो उसमें उनका वेतन मात्र पच्चीस सौ तीन हज़ार रुपया हुआ करता था, पैंतीस सौ रुपया, आप समझ सकते हैं। तो वहाँ पे कैंटीन होना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि सामान उनको लेना है, घर चलाना है और वेतन कम है, तो कैसे किया जाएगा? तो ऐसा बाजार बनाओ जहाँ पे उनको सामान सस्ता मिल जाए और अपने घर वालों को देख रेख करे और हमारे पास आर्मी भी हो जाए। ये बातें यहाँ पे ध्यान रखिएगा। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, ध्यान रखिएगा, बाजार नियंत्रण अलाउद्दीन खिलजी का। चलिए, तो अलाउद्दीन खिलजी के बारे में हमने ये बात कर लिया बाजार नियंत्रण का। और घर ही और चरही उनका दो कर था, जो कर की शुरुआत किए थे। ये एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है कि घर ही और चरही कर, यानी घर कर और पशु के चरा, पशु का चराई कर, ये दोनों अलाउद्दीन खिलजी ने लागू किया था। यानी हाउस टैक्स, जो आज की डेट में हम जानते हैं हाउस टैक्स, और जो पास्चर टैक्स था, यानी कि जो चर पे, यानी कि जो पशुओं का चारा है उसके ऊपर जो टैक्स था, वो अलाउद्दीन खिलजी ने जारी किया था। तो घर ही और कर ही को ध्यान में रखिएगा। चलिए अलाउद्दीन खिलजी के बारे में और भी बात करते हैं। अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण में मलिक काफूर के नेतृत्व में, मलिक काफूर एक हिजरा था, आप जानते हैं, या ट्रांसजेंडर था, ट्रांसजेंडर था, अच्छे शब्दों में बात करें ट्रांसजेंडर था, लेकिन बहुत बहादुर था। इसे मलिक काफूर को हजार दिनारी कहा जाता है क्योंकि एक हजार सोने के सिक्के में खरीदा के आया था, हजार दिनारी, ठीक है। तो एक हजार सोने के सिक्के में खरीदा के आया था मलिक काफूर। आप समझ लीजिए कि, कि कैसा ये इसके पास क्वालिटी था कि एक हज़ार सोने के सिक्के में खरीदाया है। क्या आज आपका ये क्वालिटी है कि आप एक हज़ार सोने के सिक्के में खरीदा के आए? जरा एक बार सोचिएगा तो एक हज़ार सोने के सिक्के की कीमत और अपनी क्वालिटी। हाँ, हो सकता है आप में से कुछ आगे चल करके अंबानी जैसा बन जाए, मैं सबकी बात तो नहीं कर रहा हूँ, लेकिन नॉर्मली लाइफ में बात कर रहा हूँ मैं। तो मलिक काफूर के बारे में आप समझ सकते हैं कि कितना बहादुर है मलिक काफूर, ठीक है। चलिए, मलिक काफूर बहुत बहादुर है एक बात, और दूसरी बात यह है कि मलिक काफूर के नेतृत्व में कहाँ पर अभियान हुआ था, तो दक्षिण में। यह क्वेश्चन भी एग्जाम का है कि दक्षिण में अभियान हुआ था मलिक काफूर के नेतृत्व में, यह भी एग्जाम का क्वेश्चन है। और उसने यादवों को, यानी कि जो देवगिरी के यादव थे उसको हराया था, प्रताप रुद्रदेव को हराया था, बंगाल के काकतीय शासक को हराया था, होयसल के बल्लाल को हराया था, मदुरा के पंडा पांडे को हराया था। यानी कि देखो किसको किसको हराया है। और मैं आपको बता दूं कि जब मलिक काफूर इन सबको हरा करके वापस आ रहा होता है तो दो हज़ार ऊँटों से भरा हुआ सोना चांदी हीरा जवाहरात लाया था। दो हज़ार ऊँटों से भर के लाया गया था। आप समझ लीजिए कि कितने बड़े मात्रा में लेके आया था। इस दक्षिण के विजय ने अलाउद्दीन खिलजी को इतना मालामाल कर दिया और दिल्ली सल्तनत को इतना मालामाल कर दिया कि जिसको लेकर के और अट्रैक्शन बढ़ गया भारत बाहरी लोगों को हमला करने का, और बाबर भारत में फिर से आक्रमण किया आगे चल करके। तो आप समझ सकते हैं कि दिल्ली सल्तनत में कितनी व्यवस्था मलिक काफूर की वजह से कितना व्यवस्था, कितनी धन इकट्ठा हुआ था, और उस समय भारत के पास कितना धन था अलग अलग राजाओं के पास में। तो ये बात आप समझ लीजिएगा। चलिए, अब अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बनाए गए कुछ कुछ बाजार नियंत्रण प्रणाली को जरूर लिख लेना बेटा, एग्जाम का क्वेश्चन बनेगा, छूटना नहीं चाहिए। अब अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बनाए गए कुछ कुछ पॉइंट हम यहाँ पे बना दे बता दे तो वहाँ पे क्या क्या है। दिल्ली में अलाई दरवाजा है, सीरी का किला है, सीरी किला, सीरी, ठीक है, हौज खास है जो दिल्ली में आप जानते हैं, जमात खाना का मस्जिद है, अलाई मीनार है। ये सारा अलाई अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बनवाया गया पूरा का पूरा पॉइंट है। अब देखते हैं अलाउद्दीन खिलजी के बारे में क्या क्या बनवाया गया है, वो चीज़ देखते हैं हम, ठीक है। देखिए ये है अलाउद्दीन खिलजी, ये अलाउद्दीन खिलजी है, ठीक है। ये देखिए entry gate of Qutub Minar कहा जाता है इसे, अलाई दरवाजा है ये, Alai Darwaza, entry gate of Qutub Minar, ठीक है। चलिए, ये आपका हौज खास है, हौज खास का किला, ये है अलाई मीनार जो अधूरा छूट गया था। ये भी सोचा कि हम भी जो है ना एक मीनार बनाते हैं कुतुब मीनार के तरह, और कुतुब मीनार के बगल में ही ये बनाना शुरू किया, लेकिन ये आधा अधूरा ही था, उसी में इसकी मृत्यु हो गई। जब इसकी मृत्यु हो गई तो बात खत्म। और ये है आपका मस्जिद, ठीक है। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा, ये अलाउद्दीन खिलजी का कीर्ति है, ठीक है। अलाई मीनार, अलाई दरवाजा, हौज खास, सीढ़ी महल, ठीक है, ये सारा चीज़ अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बनवाया गया था। ये है अलाउद्दीन खिलजी, ये सीढ़ी के महल लिख देता हूँ। एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ से बने हैं। और उसके बाजार नियंत्रण प्रणाली को बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, तीन तरीके के बाजार थे और किस तरीके से उसे नियंत्रण किया था अलाउद्दीन खिलजी ने, ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में बाजार नियंत्रण प्रणाली मैंने आपको बता दिया, तो यहाँ पे बात करने की जरूरत नहीं है। विभाग और अधिकारी में सहना देखिए, ये मंडी का मुखिया होता था, ये बात हमने बताई है कि अधिकारी है, मंडी का अधिकारी है, बाजार का अधिकारी है। दीवाने मुस्तखराज ये राजस्व वसूली है, ये डिपार्टमेंट है। और दीवाने रियासत ये आपका वाणिज्य विभाग है, राजस्व संग्रह मुस्तखराज, ठीक है, वाणिज्य विभाग है। ये यहाँ पे पहले लिख दिया तो लिखने की जरूरत नहीं है। तो दो यहाँ पे डिपार्टमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट दिखता है, एक वाणिज्य विभाग, इसी के पास पूरा का पूरा व्यवस्था होता था शासन का, और ये राजस्व वसूल करते थे। और ये बाजार का व्यवस्था कि बाजार में कौन दुकान लगाएगा, लाइसेंस क्या होगा, अधिकारी सहना कहलाते थे। अधिकारी क्या कहलाते थे इसके, रियासत के अधिकारी सेना, ठीक है। इसने पूरा का पूरा गुप्तचर व्यवस्था बना दिया था, गुप्तचर व्यवस्था बहुत, गुप्तचर व्यवस्था इसका बहुत मजबूत था। तो गुप्तचर लगा दिया था बाजार में कि कोई गलती तो नहीं कर रहा है, या पूरे साम्राज्य में गुप्तचर व्यवस्था को को लागू कर दिया था। गुप्तचर व्यवस्था का नाम क्या कहा जाता है मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। चलिए, इसका अगला शासक है मुबारक खान। खुसरो खान किसी काम का नहीं है, खुसरो हालांकि बाद में आया था, मुबारक खान किसी काम का नहीं है। यानी कि अलाउद्दीन खिलजी के बाद खिलजी डायनेस्टी समाप्त हो जाते हैं। खिलजी दबीर कहा जाता था, दबीर गुप्तचर को, ठीक है। खिलजी डायनेस्टी यहाँ पे समाप्त हो जाता है। और खिलजी डायनेस्टी के बाद हम लोग बात करते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, तुगलक डायनेस्टी। तो अब यहाँ पे हम रोकते हैं और अगले वीडियो में हम लोग तुगलक डायनेस्टी के बारे में बात करेंगे। तुगलक, फिर सैयद और फिर लोदी, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे। उसी तरीके से फोटो दिखाते हुए आपको चलेंगे, अच्छे से आपके साथ हम लोग बात करेंगे, वहाँ पे याद कराने की कोशिश करेंगे, एग्जाम का क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। मैं हमेशा से बताते रहता हूँ एग्जाम का क्वेश्चन। तो thank you, thank you very much.